देंगे। तो चलिए हम चालू कर रहे हैं BLACK MONEY ACT 2015। मेरी बात सुनो, ये टॉपिक जो है, ये टॉपिक से शॉर्ट शॉर्ट आपको चार मार्क का क्वेश्चन मिलेगा। शॉर्ट शॉर्ट बता रहा हूं, देखो बीस पच्चीस मार्क का आपका असेसमेंट प्रोसीजर वाला वो सेगमेंट है, असेसमेंट और ये पेनल्टी और ये मिसलेनियस और ये जो पढ़ रहे हैं अपन, ठीक है। ये वॉल्यूम में सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड को छोड़ दो, क्लबिंग और डिडक्शन को छोड़ दो, क्योंकि वो पहले पार्ट में कंप्यूटेशन में चला जाता है। बाकी जो प्रोसीजरल पार्ट वाला है, जो टीडीएस वगैरह वाला है, वो अप्रोक्स पच्चीस तीस मार्क का सेगमेंट है, उसमें से चार मार्क आपको BLACK MONEY ACT से मिलेगा ही मिलेगा। और BLACK MONEY ACT से प्रैक्टिकल क्वेश्चन आएगा, चार मार्क का आएगा और ये टॉपिक एक घंटे के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाएगा। Mostly we will try to wind up within the one hour, एक घंटे से डेढ़ घंटे के बीच में ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा और चार मार्क का क्वेश्चन श्योर शॉट आएगा ही आएगा। और क्वेश्चन भी वही आएगा जैसा कंपाइलर में या आईसीएआई ने मॉड्यूल में दे रखा है, क्योंकि पहले BLACK MONEY ACT आपके सिलेबस में नहीं था, पहली बार ये एक्ट को लाया है आपके सिलेबस में। तो पहली बार जब कोई भी चीज आती है ना, तो एक चीज तो ध्यान रखना, जो आईसीएआई ने एग्जाम्पल्स दे रखे हैं या जो आईसीएआई ने क्वेश्चंस दे रखे हैं, उसी में से एग्जाम में आने वाला है, उसी में से एग्जाम में आने वाला है। पहले आपको पता है एक इलेक्टिव पेपर हुआ करता था इकोनॉमिक लॉ। इकोनॉमिक लॉ में तो क्या होता था कि जब एग्जाम होता था ना, तो एग्जाम में तीन केस स्टडी पुरानी आती थी, मतलब टोटल पांच केस स्टडी आती है, पांच में से एक सौ पच्चीस मार्क का पेपर हुआ, सौ का अटेंड करना है, चार करना है, तीन case study as it is आती थी, एज इट इज करके, ठीक है। लोगों को सबको सेवेंटी एटी सेवेंटी एटी, भाई उसका नाम एग्जाम देते क्यों हो? जब आपको as it is case study वही देनी है तो नॉर्मली एग्जाम उसका नाम देते क्यों है, वैसा होता था। फिर उन्होंने इंस्टीट्यूट ने इस बार जो नवंबर 2023 का पेपर हुआ उसमें चेंज किया, एक भी केस स्टडी पुरानी नहीं पूछी, सब नई केस स्टडी बना के और डाली करके, ठीक है। तो बट BLACK MONEY ACT ऐसा है कि जिसमें ऑब्वियसली कोई ज्यादा क्वेश्चन बन नहीं सकते। क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं वो इंस्टीट्यूट ने ऑलरेडी पांच छह क्वेश्चन दे रखे हैं अपने मॉड्यूल में, और वही क्वेश्चन अपन ने एज इट इज अपने कंपाइलर में लिए है। चार मार्क का सवाल है, चार मार्क्स आने ही वाले हैं एग्जाम में, बड़ा सिंपल सा टॉपिक है और चार मार्क्स आपको एग्जाम में ये टॉपिक देके जाएगा, that is BLACK MONEY ACT 2015 करके, ठीक है। चलिए अब होता क्या है, ये टॉपिक क्यों लाया गया, उसके पीछे का रीजन वगैरह मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। बट छोटा सा टॉपिक है, सिंपल सा टॉपिक है, इसमें प्रोसीजरल पार्ट भी है, बट प्रोसीजरल पार्ट एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, आपको जो पूछा जाएगा वो प्रैक्टिकल पार्ट पूछा जाएगा इस टॉपिक से। चलिए, कोई क्या पूछ रहा है कि मेरे को एक तो दिखता नहीं है इतना दूर का। हम्म, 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 हम्म।
रोहन, चलो चालू करेंगे टॉपिक। पानी पी लेते हो। आज पता नहीं मेरे गले में क्या हो रहा है, मतलब बार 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 वैसा ऐसा लगता है जैसे वो होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, ऐसा हो रहा है मेरे साथ आज। मिठाइयाँ नहीं खाई रे, इतना पॉल्यूशन हो गया बाहर तो दिख ही नहीं रहा है कुछ। चलिए तो अपन <laughs> आगे बढ़ते हैं। ठंड नहीं लगी रे वो, मतलब थोड़ी देर बाद ऐसा लगता है जैसे कुछ भारी भारी हो गया वैसा। हाय देवांशी। चलिए चालू करते हैं BLACK MONEY ACT 2015। देखो ये एक्ट जो है ये मोदी जी लेके आए, और मोदी जी जो है उनको बाबा रामदेव ने पहले बोला था कि भारत के बाहर बहुत सारे लोगों के पास बहुत पैसा है जो भारत के बाहर पड़ा है, उसको इंडिया में पैसा लाएंगे, सबको पंद्रह पंद्रह लाख रुपया देंगे करके, ठीक है। ऐसा आपने सुना था जब इलेक्शन हुआ 2014 का। तो 2014 के इलेक्शन में आपने देखा होगा, उससे पहले मोदी जी जो है वो मोदी जी, बाबा रामदेव, सब लोगों ने बोला कि इंडिया के बाहर बहुत सारे लोगों का पैसा पड़ा है, स्विस बैंक में पड़ा है, बहुत सारी बैंक में पड़ा है, बहुत सारे फॉरेन में असेट्स है जो बताए हुए नहीं है, कि अगर वही अगर इंडिया में आ जाए तो पेट्रोल की रेट डॉलर की रेट के एक रुपया और एक डॉलर हो जाए करके, ठीक है। एक तो हुआ नहीं बट 83 पॉइंट समथिंग ऑलरेडी हो चुका है। तो और ऐसे ही भी बोला गया था कि बाहर जो पैसा पड़ा है वो अगर इंडिया में लाएंगे तो बहुत सारे पैसे हो जाएंगे इंडिया में वगैरह वगैरह, ऐसा बोला था करके, ठीक है। इंटेंशन तो अच्छा ही था। अब हुआ क्या, उसको लेके एक BLACK MONEY ACT लाया गया 2015 में, क्योंकि BLACK MONEY की पहले बहुत बात करते थे, बाबा रामदेव का जो एड आता था वो BLACK MONEY BLACK MONEY बार बार बोलते थे, BLACK MONEY काला पैसा ये वो, ठीक है। आजकल वो बोलते हैं कि इस बिस्कुट में मैदा नहीं है करके, ठीक है। तो आदमी में कब कितना फर्क आ जाता है समझ में नहीं आता। पहले BLACK MONEY की बात करते थे, अब बोलते हैं इस बिस्कुट में, बिस्किट भी नहीं बोलते, इस बिस्कुट में मैदा नहीं है, तो मैदा नहीं है उस बिस्कुट में। तो चलिए अब अपन बात करते हैं BLACK MONEY ACT 2015 ये क्यों लाया गया। ये लाया गया कि बहुत सारे लोगों के पास में फॉरेन में असेट्स है, फॉरेन में असेट्स है, और वो फॉरेन में जो असेट्स है या फॉरेन की इनकम है और वो अनडिस्क्लोज्ड है, अनडिस्क्लोज्ड है, वो क्या है, अनडिस्क्लोज्ड है, अनडिस्क्लोज्ड है, अनडिस्क्लोज फॉरेन का असेट या अनडिस्क्लोज जो है वो फॉरेन की इनकम है जो कि अनडिस्क्लोज है, डिस्क्लोज नहीं है, और वो अगर डिपार्टमेंट को मिल जाती है और वो डिपार्टमेंट को मिल जाती है तो डिपार्टमेंट क्या कर सकता है, इस पर्टिकुलर एक्ट में उस अनडिस्क्लोज असेट्स या इनकम जो है उसको असेस कर सकता है और उस पर टैक्स ले सकता है एट द रेट थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट वो टैक्स ले सकता है। तो देखिए ये एक्ट क्यों लाया गया कि फॉरेन में बहुत सारी असेट्स ऐसी है जो फॉरेन में है, फॉरेन में ऐसी कोई इनकम है और आप अगर रेजिडेंट पर्सन हो, क्या हो आप रेजिडेंट पर्सन हो, तो देखो रेजिडेंट पर्सन के लिए फॉरेन की इनकम होती है वो भी इंडिया में टैक्सेबल होनी चाहिए, एज वेल एज फॉरेन में आपने असेट कहां से एक्वायर की थी वो भी इंडिया में, भैया देखना तो पड़ेगा कहां से लाई थी आपने वो असेट, पैसा कहां से लाया था। तो अगर फॉरेन की कोई असेट है या फॉरेन की कोई इनकम है जो अनडिस्क्लोज्ड है, मींस उसको आपने इनकम टैक्स में डिस्क्लोज नहीं कर रखा, तो BLACK MONEY ACT 2015 में उस पर 30% की रेट से टैक्स लिया जाएगा। अब आप मुझे बोलोगे 30% की रेट से टैक्स लिया जाएगा, वो तो बहुत ही अच्छा है सर, 30% टैक्स भरो उसके बाद फ्री हो जाओ। नहीं, इस 30% की रेट से तो टैक्स लगेगा और इसका 3 टाइम्स पेनल्टी लगेगा। 3 टाइम्स पेनल्टी का मतलब ये हो गया कि कुल मिला के आपको 30% तो ये देना है और उसका 3 टाइम्स मतलब 90%। तो अगर मान लो जो भी आपकी इनकम है या जो भी असेट की वैल्यू होगी उस पर 120% है वो आपको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, 120% है वो आपको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। BLACK MONEY ACT 2015 लाया गया और ये क्यों लाया गया कि फॉरेन की कोई आपकी असेट है या फॉरेन की कोई इनकम है वो अनडिस्क्लोज है, डिपार्टमेंट को मिल जाती है, उस पर 30% की रेट से टैक्स लगेगा और उसका 3 टाइम्स पेनल्टी लगेगा। 3 टाइम्स पेनल्टी का मतलब हो गया कि आपका 90% है वो पेनल्टी लगेगा। तो कुल मिला के जो आपकी इनकम है या जो आपकी असेट की वैल्यू है उस पर 120% है वो आपको गवर्नमेंट को टैक्स भरना पड़ेगा। अब आप मुझे बोलोगे कि सर क्या जरूरत थी, अपने इनकम टैक्स में वो तो कर ही सकते थे भाई, फॉरेन का अगर कोई इनकम मिल जाता है या फॉरेन का कोई असेट मिल जाता है तो पूछा जा सकता है ना। लेकिन आपको पता है इनकम टैक्स में एक लिमिट होती है कि पिछले 10 साल का ही पूछ सकते हैं। इनकम टैक्स में एक लिमिट होती है और इनकम टैक्स में एक लिमिट यह है कि मैक्सिमम पिछले 10 साल के ही केस खुल सकते हैं। हमने पढ़ा था 147 इनकम एस्केपिंग असेसमेंट, उसमें पिछले 10 साल के ही केस खुल सकते हैं। अब पिछले 10 साल के ही केस खुल सकते हैं तो इसमें ये लिमिट ही नहीं है, पिछले 20 साल के केस खुल सकते हैं, पिछले 25 साल के। मान लो आपने फॉर एन एग्जांपल एक बात बताओ, इनकम टैक्स में तो मैंने आपको क्या बताया था कि 10 साल पहले अगर कोई असेट आपने खरीदी हुई है और उसका कोई एक्सप्लेनेशन आप इंडिया में नहीं दे पा रहे हो, कोई बात नहीं, ये मान लिया जाएगा आपकी व्हाइट मनी की है।
क्योंकि पिछले 10 साल का ही असेसमेंट हो सकता है, उसके पिछले का तो हो ही नहीं सकता। लेकिन BLACK MONEY ACT में ऐसा नहीं है। BLACK MONEY ACT में पिछले 25 साल का अगर उनको कुछ मिल जाता है, 25 साल पहले आपने मान लो स्विट्जरलैंड में कोई अकाउंट खोला था या स्विट्जरलैंड में कोई प्रॉपर्टी बनाई थी, नेपाल में आपने कोई प्रॉपर्टी बनाई थी, वो 25 साल पहले बनाई थी, आज डिपार्टमेंट को पता चल गया अनडिस्क्लोज इनकम है, तो उस पर्टिकुलर केस में भैया उसका असेसमेंट आज भी कर सकते हैं और उस पर जो भी टैक्स है वो और पेनल्टी वगैरह है वो ले सकते हैं। तो इसके लिए BLACK MONEY ACT लाया गया, क्योंकि क्या होता है ना, BLACK MONEY ACT में वो लिमिट ही नहीं है। देखो इंडिया की अगर अनडिस्क्लोज इनकम होगी ना या अनडिस्क्लोज असेट इंडिया की है तो, तो उसके लिए अपन ने देखा है कि सेक्शन 68 है, 69 ए है, 69 बी है, 69 सी है, वो सब चीजें हैं। लेकिन इंडिया के बाहर का है तो उसके लिए उनको BLACK MONEY ACT लाना पड़ेगा 2015 में। और थोड़ा बताने के लिए भी कि BLACK MONEY को हम कंट्रोल करना चाहते हैं, इंडिया में बहुत सारा काला पैसा लाएंगे, ये लाएंगे, वो लाएंगे, उसके लिए करके, ठीक है। अब एक बात समझना, चीजों को समझते जाना, आप इजीली समझ पाओगे। सबसे पहली चीज, ये जो एक्ट है ना BLACK MONEY ACT, ये आपका, इसका पूरा नाम है Black Money Undisclosed Foreign Income and Asset and Imposition of Tax Act 2015। And ये जो एक्ट जो चालू हुआ ये पास किया था 26 मई 2015 में, और ये जो एक्ट है ना ये असेसमेंट ईयर 16-17 से लगना चालू हुआ, असेसमेंट ईयर 16-17 से लगना चालू हुआ। ये जो एक्ट है वो पूरे इंडिया पे लगता है, including Jammu and Kashmir. Answer is yes, including Jammu and Kashmir. तो पूरे इंडिया पे लगता है, including Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir पे भी लग जाता है, answer is yes, including Jammu and Kashmir. अब एक बात समझना, ये एक्ट क्या बोलता है? पहली चीज तो ये एक्ट बोलता है कि अगर तुम्हारा कोई भी अनडिस्क्लोज, अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है या फिर कोई अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट है, तो अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम या अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट है, उस पे बाबू है ना वो 30% की रेट से टैक्स लगाएंगे, 30% की रेट से उस पे टैक्स है वो लगाएंगे। और आगे जाके मैं बताऊंगा कि इसका 3 टाइम्स पेनल्टी भी लग सकता है और लगेगा ही लगेगा करके, ठीक है। तो 30% टैक्स लगेगा, अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम या अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट मिल जाती है। अब एक बात समझना, कौन से ईयर में टैक्स लगेगा, पहली चीज तो ये बताओ भाई, कौन से ईयर में टैक्स लगेगा। अगर मान लो कोई अनडिस्क्लोज, पहली चीज अनडिस्क्लोज का मतलब क्या है, जो आपने इनकम टैक्स में नहीं बताया हुआ, आपने इनकम टैक्स में नहीं बताया हुआ, आपने जो है वो इनकम टैक्स में नहीं बताया हुआ, तो दैट इज कॉल्ड अनडिस्क्लोज। आपने डिस्क्लोज नहीं कर रखा, अनडिस्क्लोज है। अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर की वो इनकम है। मींस इनकम पे टैक्स उस ईयर में लगेगा रेस्पेक्टिव ईयर में, रेस्पेक्टिव ईयर में। रेस्पेक्टिव ईयर का मतलब ये हुआ कि अगर इनकम है वो 2021 की है, अनडिस्क्लोज इनकम है, तो 2021 में उस पर टैक्स लगेगा।
अगर इनकम 21-22 की अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है तो 21-22 में उस पर टैक्स लगेगा, लेकिन असेट पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर में it's comes to the notice of AO. मतलब जिस ईयर में एओ को मिल जाती है, एओ को जिस ईयर में वो असेट मिल जाती है उस ईयर में उस असेट पे टैक्स लगेगा। तो आपको मैं वापस बता रहा हूं, तो देखो undisclosed foreign income and undisclosed foreign asset, तो अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर की वो इनकम है, मींस रेस्पेक्टिव ईयर में टैक्स लगेगा। लेकिन असेट पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर में वो एओ के नोटिस में आता है। एओ को पता चलता है कि आपकी कोई फॉरेन में असेट है और वो एओ को पता चल गया, तो जिस ईयर में एओ को पता चल गया उस ईयर में उस पर टैक्स लगेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे फॉर एन एग्जांपल इधर देखिए बेटा, हुआ क्या, जैसे एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बीबी, मैं मेरी बात कर रहा हूं, मिस्टर बीबी। हुआ क्या, मैंने मान लो यहां पे नेपाल में एक घर खरीदा था, नेपाल में एक घर खरीदा था और ये वाला घर मैंने कहीं डिस्क्लोज नहीं किया। ये वाला जो घर है ये मैंने नेपाल में खरीदा था और ये नेपाल में खरीदा था 29 मार्च 2013 को, मतलब प्रीवियस ईयर 22-23 में खरीदा था, मैंने डिस्क्लोज नहीं किया हुआ। प्रीवियस ईयर 2012-13 में खरीदा था बाबू, 12-13 में खरीदा था, 12-13 में खरीदा था, मींस आज से 10-12 साल पहले, 10 साल पहले अप्रोक्स 10-11 साल पहले। अब हुआ क्या, ये जो घर मैंने पहले खरीदा था और इसकी जो कॉस्ट थी वो फॉर एन एग्जांपल 20 लैक्स थी। 20 लैक्स में ये घर खरीदा था नेपाल में, फॉरेन का सेट है, मुझे इंडिया में डिस्क्लोज करना चाहिए था, मैं इंडिया का रेजिडेंट हूं, बट मैंने नहीं किया। अब हुआ क्या, एओ को इस असेट के बारे में जानकारी मिल जाती है, एओ के नोटिस में आता है ये चीज, और एओ के नोटिस में आया 29 जुलाई 2023 को, एओ के नोटिस में 23 को आया। तो बेटा इस असेट पे टैक्स जो लगेगा वो प्रीवियस ईयर 23-24 में लगेगा, प्रीवियस ईयर 23-24 में इस पे टैक्स लगेगा। मतलब जिस ईयर में एओ के नोटिस में आती है आपकी जो असेट है, वो जिस ईयर में एओ के नोटिस में आती है उस ईयर में उस पर टैक्स लगेगा। असेट के केस में अनडिस्क्लोज फॉरेन की असेट है जो आपने बताई नहीं थी, तो उस असेट पे टैक्स है वो इस ईयर में लगेगा। अब आप मुझे बोलोगे सर एक बात बताओ, इस ईयर में टैक्स लगेगा लेकिन कौन सी वैल्यू पे लगेगा? हमने इन्वेस्ट किया था वो 20 लाख किया था, लेकिन आज तो इसकी एनआरवी बढ़ गई होगी घर की, तो आज की एनआरवी पे लगेगा। और एनआरवी कौन सी डेट को लेंगे? वैल्यूएशन डेट की। और वैल्यूएशन डेट का मतलब होता है फर्स्ट अप्रैल ऑफ प्रीवियस ईयर।
मतलब प्रीवियस ईयर का जो फर्स्ट अप्रैल रहेगा ना, that is the valuation date. तो अपने इस एग्जांपल में वैल्यूएशन डेट आएगा फर्स्ट अप्रैल 2023 और फर्स्ट अप्रैल 2023 को मान लो इसकी जो वैल्यू है घर की वो 80 लाख है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस 80 लाख पे आपको टैक्स भरना पड़ेगा, इस 80 लाख पे आपको पेनल्टी भरनी पड़ेगी। तो ये 80 लाख पे आपका 30% की रेट से टैक्स हो जाएगा और उस पे फिर आपका 90 पर 3 टाइम्स जो है वो आपकी पेनल्टी हो जाएगी, 3 टाइम्स उस पे पेनल्टी हो जाएगी। तो आपका टैक्स आएगा, उस टैक्स का 3 टाइम्स आपका पेनल्टी रहेगा। तो मैंने आपको क्या बोला कि देखो अगर फॉरेन का कोई भी अनडिस्क्लोज आपका असेट है, जैसे ये नेपाल में घर खरीदा था मैंने 2012-13 में, मैंने बता नहीं रखा था, एओ को पता चला इस डेट को, तो इस ईयर में इस पे टैक्स लगेगा। जिस ईयर में एओ के नोटिस में आता है, एओ को पता लगता है, उस ईयर में इस पे टैक्स लगेगा BLACK MONEY ACT में। और बाबू BLACK MONEY ACT में जो टैक्स लगेगा उसमें क्या करेंगे, वैल्यूएशन डेट को इसकी एनआरवी क्या है, वैल्यूएशन डेट का मतलब first April of the previous year, जिस ईयर में उसको पता चला, जिस ईयर का वो असेट है पता चला, इस ईयर की जो फर्स्ट अप्रैल है वो फर्स्ट अप्रैल को इसकी वैल्यू क्या है वो एनआरवी अपन लेंगे, और ये कॉस्ट क्या थी, विच एवर इज हायर, आगे मैं समझाऊंगा, उसका 30% आपको टैक्स भरना है। ये तो बात हो गई अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट के केस में। अगर अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है तो जैसे मान लो फॉर एन एग्जांपल हुआ क्या, मेरे को फॉरेन से कुछ इनकम मिल रहा है और फॉरेन से मान लो मुझे डिविडेंड मिल रहा है, और डिविडेंड मिल रहा है वो मुझे प्रीवियस ईयर 1920 का डिविडेंड है, वो मुझे फॉर एन एग्जांपल $10,000 मिला। उसके बाद अगले साल 2021 में भी मुझे $10,000 का डिविडेंड मिला। उसके बाद 21-22 में भी मुझे $10,000 का डिविडेंड मिला। 22-23 में भी मुझे $10,000 का फॉरेन से डिविडेंड मिला। अब मुझे टेन टेन थाउजेंड डॉलर का मुझे डिविडेंड मिल रहा है, तो इस पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर की वो रेस्पेक्टिव ईयर की इनकम है। इसका मतलब इस पे टैक्स है वो 1920 में लगेगा BLACK MONEY ACT में, इस वाले पे 2021 में लगेगा, इस वाले पे 21-22 में लगेगा, इस वाले पे 22-23 में लगेगा। तो इन सिंपल वर्ड में बताऊं, देखो अगर आपकी अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है तो, तो ब्लैक मनी में टैक्स जिस ईयर का वो इनकम है उस ईयर में लगेगा। लेकिन असेट्स के केस में क्या होगा ना, और एग्जाम में यही आने वाला है, उनको इनकम से मतलब ही नहीं है, फॉरेन में अनडिस्क्लोज असेट से मतलब है, क्योंकि इनकम कमा के तो आपने असेट ही जनरेट की होगी, बैंक में डाला होगा पैसा और बैंक असेट में आ जाएगा करके, ठीक है। तो देखो इन्होंने बोला कि भैया असेट जिस ईयर में एओ के नोटिस में आ जाता है, जिस ईयर में एओ के नोटिस में आया उस ईयर में टैक्स लगेगा। तो ये असेट मैंने 12-13 में एक्वायर की थी नेपाल में 20 लाख में, एओ के नोटिस में 23-24 में आया, तो प्रीवियस ईयर 23-24 में टैक्स लगेगा, प्रीवियस ईयर 23-24 में टैक्स लगेगा। और वैल्यूएशन डेट क्या लेंगे, जिस प्रीवियस ईयर में टैक्स लग रहा है उसकी फर्स्ट अप्रैल।
तो फर्स्ट अप्रैल 2023 को इसकी जो वैल्यू है वो 80 लाख है, तो 80 लाख पे 30% की रेट से टैक्स लग जाएगा first April of the previous year. तो first April of previous year को tax, first April of previous year की वैल्यू लेंगे वैल्यूएशन डेट, और उसकी जो वैल्यू रहेगी उस पे जो टैक्स है वो लग जाएगा। अब एक और चीज समझना, ये एक्ट में असेसी कौन होता है? तो मैं बताऊं, इस एक्ट में असेसी है ना, वो सिर्फ रेजिडेंट पर्सन के केस में ये एक्ट लगेगा। रेजिडेंट पर्सन, रेजिडेंट पर्सन है वो रेजिडेंट पर्सन के केस में ये एक्ट लगेगा। तो ये जो एक्ट है ना वो सिर्फ रेजिडेंट पर्सन के केस में लगेगा। मतलब रेजिडेंट पर्सन कौन से ईयर में होना चाहिए? तो मैं बता दूं, या तो रेजिडेंट पर्सन आज आप आज इस साल में रेजिडेंट हो, नहीं तो ऐसा भी तो हो सकता है कि मान लो फॉर एन एग्जांपल ये नेपाल में मैंने असेट खरीदी, वो 2012-13 में खरीदी और उसके बाद 2016-17 तक मैं इंडिया में था, मैं रेजिडेंट था, फिर मैं नेपाल शिफ्ट हो गया। तो नेपाल में शिफ्ट हो गया, तो नेपाल में अभी शिफ्ट हो गया तो अभी तो मैं नॉन रेजिडेंट हूं, इस साल में तो मैं नॉन रेजिडेंट हूं, लेकिन जिस ईयर में ये असेट एक्वायर की थी ना उस ईयर में अगर मैं रेजिडेंट था तो भैया ये BLACK MONEY ACT मेरे पे लगेगा। बड़ा सिंपल है। देखो ये एक्ट किस पे लगता है, अगर आप रेजिडेंट पर्सन हो, रेजिडेंट पर्सन हो करंट ईयर में, मतलब करंट ईयर में रेजिडेंट पर्सन हो, या फिर आप करंट ईयर में रेजिडेंट नहीं हो लेकिन आप उस ईयर में रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट थे जिस ईयर में वो असेट एक्वायर हुई थी या वो इनकम जिस ईयर की थी। क्योंकि बड़ी सिंपल सी चीज है ना, इनकम जिस ईयर में होती है उस ईयर में आप रेजिडेंट ऑर्डिनरीली रेजिडेंट होगे तभी तो फॉरेन की इनकम इंडिया में टैक्सेबल होगी under normal income tax act. या फिर आप रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट आप उस ईयर में थे जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की गई थी। जैसे देखो ये एक्ट किस पे लगता है, रेजिडेंट पर्सन पे लगता है। लेकिन मान लो for an example current year में मैं नॉन रेजिडेंट हूं, करंट ईयर में तो मैं नॉन रेजिडेंट हूं, करंट ईयर में मैं नॉन रेजिडेंट हूं, लेकिन जिस ईयर में ये असेट एक्वायर की थी उस ईयर में मैं रेजिडेंट था, तो क्या ये एक्ट लगेगा? आंसर इज यस। या जिस ईयर की ये इनकम बिलोंग करती है उस ईयर में मैं रेजिडेंट था, मान लो फॉर एन एग्जांपल इस साल में मैं नॉन रेजिडेंट, इस साल में नॉन रेजिडेंट, इस साल में रेजिडेंट, इस साल में रेजिडेंट, तो क्या ये एक्ट मेरे पे लगेगा? आंसर इज यस लगेगा, क्योंकि जिस ईयर की वो इनकम इन दो सालों की इनकम थी उस ईयर में तो आप रेजिडेंट थे, तो ये इनकम को BLACK MONEY ACT में ले सकते हैं। और दूसरा, अगर मान लो आज मैं नॉन रेजिडेंट हूं लेकिन ये नेपाल में जब घर, घर खरीदा था तब तो मैं रेजिडेंट था, आंसर इज यस, तो ये एक्ट में मुझे टैक्स लग सकता है। तो बड़ा सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं, देखो इस पर्टिकुलर एक्ट, ये एक्ट बोलता क्या है? ये एक्ट बोलता है अनडिस्क्लोज्ड फॉरेन इनकम की बात करेगा, अनडिस्क्लोज्ड फॉरेन असेट की बात करेगा जिसको आपने डिस्क्लोज नहीं कर रखा है।
जिसको आपने डिस्क्लोज नहीं कर रखा है, कौन से ईयर में टैक्स लगेगा? अगर अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है तो, तो जिस ईयर की इनकम है उस ईयर में टैक्स लगेगा। लेकिन अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट है, अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट है तो जिस ईयर में एओ को पता चलता है, अगर एओ को पता चलता है, comes to the notice of AO, उस ईयर में टैक्स लगेगा। और उस ईयर की फर्स्ट अप्रैल है वो वैल्यूएशन डेट मानी जाएगी असेट के केस में, और फर्स्ट अप्रैल को जो भी आपकी उस असेट की वैल्यू रहेगी और उसकी जो कॉस्ट थी जो हायर रहेगा उस हायर वाले अमाउंट पे यहां पे टैक्स लग जाएगा करके। ये एक्ट किस पे लगता है? इसमें असेसी कौन है? रेजिडेंट पर्सन करंट ईयर में होना चाहिए, या फिर अगर करंट ईयर में नॉन रेजिडेंट है लेकिन जिस ईयर की वो इनकम बिलोंग करता है उस ईयर में वो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट था, या बेटा जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी उस ईयर में वो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट था, तो ये एक्ट उस पर लग जाएगा करके। ठीक है, चलिए अपन एक काम करते हैं, सीधा चलते हैं बुक में और देखते हैं बुक में क्या दे रखा है। ऑन द पेज नंबर 108 पे आ जाइए आप सब लोग। चार मार्क का क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा और सीएमए वालों के लिए ज्यादा भी आ सकता है। 108 पे आइए और देखिए BLACK MONEY ACT। चलिए आ जाइए सब लोग, क्वेश्चंस करेंगे तो और ज्यादा बढ़िया क्लैरिटी आएगी। सब क्वेश्चन मैं कराऊंगा क्लास में, don't worry. Overview of the black money and imposition of the tax law, ये एक्ट क्या बोलता है? Black money, undisclosed foreign income and asset and imposition of tax act 2015 है। It is passed on 26 मई 2015 को पास किया था and it is apply for whole India from assessment year 16-17 से ये पूरे इंडिया पे लगता है। एवरी असेसी चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है इसकी? एवरी असेसी, असेसी पे ये एक्ट लगेगा, would be liable to pay tax at the rate 30%, 30% tax rate लेना है। क्या सर इसमें हेल्थ एंड एजुकेशन से सरचार्ज जोड़ना है? कुछ नहीं जोड़ना। यहां 30% फ्लैट टैक्स रेट है, उसमें ना तो हेल्थ एंड एजुकेशन से जोड़ना है ना आपको सरचार्ज जोड़ना है। जो आपका वैल्यू आएगा अनडिस्क्लोज फॉरेन असेट की, असेट की वैल्यू आएगी या अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है, उस पर आपको 30% की रेट से टैक्स लेना है। तो देखिए, every assessee would be liable to tax at the rate 30% in respect of the undisclosed foreign income or undisclosed foreign asset of the previous year. Undisclosed asset located outside India shall be charged to tax on its value in the previous year in which such asset comes to the notice of the AO. मतलब जिस ईयर में वो एओ के नोटिस में आता है उस ईयर में उस पर टैक्स लगेगा, जिस ईयर में वो एओ के नोटिस में आता है उस ईयर में उस पर टैक्स लगेगा। अब यहां पे कुछ डेफिनेशन दे रखी है। पहला, अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम या असेट बोलते किसको है, तो इसकी सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 12 में दे रखी है। It means total amount of undisclosed income of a assessee from source located outside India, मतलब इंडिया के बाहर का इनकम है, और the value of undisclosed asset located outside India.
Undisclosed asset located outside India किसको बोलेंगे? तो एन असेट, कोई भी असेट है इंक्लूडिंग फाइनेंशियल इंटरेस्ट किसी एंटिटी का हो सकता है, जैसे फॉरेन कंपनी के आपके पास शेयर हो सकते हैं, फॉरेन कंपनी के लाइक आपके पास में डिबेंचर हो सकते हैं, फॉरेन में कोई पार्टनरशिप फर्म में आपका शेयर हो सकता है, पीएसआर हो सकता है, तो वो आप इंक्लूडिंग फाइनेंशियल इंटरेस्ट वो भी अनडिस्क्लोज असेट में आएगा। तो देखिए undisclosed asset located outside India में कोई भी असेट है including financial interest in entity है, लोकेटेड आउटसाइड इंडिया, इंडिया के बाहर है, held by assessee in his name, या तो खुद के नाम पे आपने फॉरेन में असेट ले रखी है, और in respect of which he is a beneficial owner, या खुद के नाम पे नहीं है किसी और के नाम पे, बट पैसा आपने लगाया है, तब आप बेनिफिशियल ओनर बनोगे। पैसा आप या तो आपके खुद के नाम पे फॉरेन में असेट है, दुबई में मैंने मेरे नाम पे घर ले लिया, या फिर दुबई में मैंने किसी शेख के नाम पे घर लिया बट उसका बेनिफिशियल ओनर मैं हूं, पैसा मैंने लगाया है, तो that is called I am a beneficial owner. And he has no explanation about the source of investment in such asset or the explanation given by him is on opinion of AO is not satisfactory. Means भैया आपके नाम पे इंडिया के बाहर कोई असेट है या आप किसी असेट में बेनिफिशियल ओनर हो, एंड आपसे जब पूछा जाता है एक्सप्लेनेशन, आपकी एक्सप्लेनेशन दे ही नहीं पाते हो कि कहां से लाया था वो, और या फिर एक्सप्लेनेशन आप दे रहे हो वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है। अब एक बात समझना, इसमें असेसी कौन होता है? तो असेसी का मतलब a person resident in India, section 6 of income tax act के हिसाब से ही अपन देखेंगे कि इंडिया का रेजिडेंट पर्सन होना चाहिए इस प्रीवियस ईयर में, या फिर इस प्रीवियस ईयर में रेजिडेंट नहीं है चलेगा, लेकिन अ पर्सन इज नॉन रेजिडेंट और resident but not ordinarily resident in previous year, मतलब करंट ईयर में वो बंदा एनआर है या आर बट एनओआर है, but he was the resident in India either in the previous year to which undisclosed income relates, मतलब जिस ईयर से रिलेटेड वो अनडिस्क्लोज इनकम है उस ईयर में वो रेजिडेंट था, बट प्री एंड और previous year in which undisclosed asset located outside India was acquired, जिस ईयर में उसने वो असेट खरीदा था उस ईयर में वो बंदा रेजिडेंट था, तो वो भी असेसी में आएगा। तो असेसी में कौन आएगा? या तो कोई पर्सन करंट ईयर में रेजिडेंट है, या फिर जिस ईयर में, जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी, या जिस ईयर में वो असेट जो है वो जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी उस ईयर में वो रेजिडेंट था, या जिस ईयर की वो इनकम है उस ईयर में वो रेजिडेंट था, तो उसको अपन असेसी में ले लेंगे। प्रीवियस ईयर किसको बोलते हैं? तो प्रीवियस ईयर का मतलब एक बात बताओ, फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च। लेकिन अगर आपने बिजनेस नया चालू किया है तो भैया जब से बिजनेस चालू किया वो तुम्हारा प्रीवियस ईयर होगा, और अगर मान लो आपने बिजनेस इस साल में क्लोज कर दिया तो प्रीवियस ईयर चालू जो होगा वो तो फर्स्ट अप्रैल से होगा, लेकिन जैसे ही बिजनेस क्लोज हो गया वो दिन प्रीवियस ईयर का लास्ट डेट रहेगा। तो देखिए ये कोई रिलेवेंट डेफिनेशन नहीं है, बट देखिए क्या दे रखा है। प्रीवियस ईयर बोलते किसको है? तो period beginning with the date of setting up a business and ending with the date of the closure of the business और thirty first March whichever is earlier. भाई आपने बिजनेस चालू किया वहां से प्रीवियस ईयर चालू होगा, बिजनेस चालू किया वहां से प्रीवियस ईयर चालू होगा। एंड भैया बिजनेस क्लोज कर दिया या thirty first March whichever is earlier, मान लो आपने जून में चालू किया और अक्टूबर में बिजनेस क्लोज कर दिया, तो आपका जून से लेके अक्टूबर ये प्रीवियस ईयर बन गया यहाँ पे। लेकिन मान लो इस साल में बिजनेस बंद नहीं किया तो थर्टी फर्स्ट मार्च है, वो थर्टी फर्स्ट मार्च आपका प्रीवियस ईयर का एंड होगा। दूसरा, period beginning with the date on which new source of income comes into existence and ending with the date of closure of business or 31st March whichever is earlier. मान लो आपका नया सोर्स ऑफ इनकम कोई इस साल में आ रहा है तो नया सोर्स ऑफ इनकम जहां से आया वहां से प्रीवियस ईयर चालू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च या फिर आपका बिजनेस बंद हो गया, which ever is earlier date है वहां प्रीवियस ईयर कंप्लीट होगा। Period beginning with the 1st April and ending with the date of discontinuation of business or dissolution or unincorporated body or liquidation of company as the case may be. ऐसा हो सकता है जैसे बिजनेस पहले से चल रहा है तो प्रीवियस ईयर चालू तो फर्स्ट अप्रैल से होगा लेकिन कंप्लीट कहां होगा, जहां आपका बिजनेस बंद हो जाता है। तो अगर आपका कोई बिजनेस है जिसका डिसकंटिन्यूशन हो जाता है या फिर डिसोल्यूशन हो जाता है तो उस पर्टिकुलर केस में जो डिसोल्यूशन की डेट रहेगी वहां प्रीवियस ईयर कंप्लीट हो जाएगा। बाकी सब केस में प्रीवियस ईयर का मतलब ट्वेल्व मंथ का पीरियड होता है जो फर्स्ट अप्रैल से चालू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट होता है। तो जो फर्स्ट अप्रैल से चालू होगा और थर्टी फर्स्ट मार्च को कंप्लीट होगा that is called your previous year, वो तुम्हारे प्रीवियस ईयर में आ जाएगा। चलिए अपन एक काम करते हैं, आपको चाहिए तो एक छोटा सा ब्रेक ले सकते हैं। You want to take a break because मेरे को फिर ब्रेक मैं नहीं दे पाऊंगा इन बिटवीन में, कम से कम आपको ब्रेक नहीं दे पाऊंगा। कब तक पता है? अगले आधे घंटे तक ब्रेक नहीं दे पाऊंगा। तो अभी ब्रेक चाहिए या आधे घंटे बाद चाहिए? छोटा सा ब्रेक चाहिए तो अपन ले सकते हैं। देखो ऐश्वर्या, करंट ईयर में वो रेजिडेंट होना चाहिए या फिर करंट ईयर में वो नॉन रेजिडेंट है या आर बट एन ओ आर है, बट उस ईयर में रेजिडेंट था जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी या इनकम जिस ईयर की है। चलिए एक काम करिए, छोटा ब्रेक लेते हैं पांच मिनट का, ठीक है, पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं अपन। Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। तो चलिए अब अपन चालू कर रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वाला पार्ट और इसी से एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है करके, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता रहा था कि BLACK MONEY ACT में भैया एक बात बताओ, BLACK MONEY ACT क्या बोलता है कि अगर मान लो तुम्हारी कोई भी फॉरेन की अनडिस्क्लोज इनकम या असेट मिल जाती है जिसको आपने डिस्क्लोज नहीं किया हुआ, अनडिस्क्लोज है, वो मिल जाती है, तो फॉरेन की अनडिस्क्लोज इनकम पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर की वो इनकम है, और असेट पे टैक्स उस ईयर में लगेगा जिस ईयर में यो को पता चलता है, ठीक है। असेसी कौन होगा? अगर कोई पर्सन रेजिडेंट है एज पर सेक्शन सिक्स, रेजिडेंट में यहां पे कोई भी हो सकता है आर एंड ओ आर या फिर आर बट एन ओ आर। लेकिन दूसरे केस में यहां पे असेसी में वो पर्सन भी आ जाएगा जो इस साल में नॉन रेजिडेंट है या आर बट एन ओ आर है, लेकिन जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी उस ईयर में वो रेजिडेंट था, या जिस ईयर में वो इनकम जिस ईयर से रिलेटेड है उस ईयर में वो रेजिडेंट था। प्रीवियस ईयर का मतलब नॉर्मली अप्रैल से लेके और आपका मार्च तक है, वो प्रीवियस ईयर होता है। चलिए अब एक बात समझना, अगर फॉरेन की कोई असेट मिल जाती है तो सर एक बात बताओ, उसकी वैल्यू क्या लेंगे, क्योंकि 30% टैक्स लेना है, बट वो 30% टैक्स जो है वो किस पे लेंगे करके, ठीक है, वो 30% जो टैक्स है वो किस पे लेंगे। तो देखिए यहां पे समझने की कोशिश करना, एक सेक्शन होती है सेक्शन 3 सब सेक्शन 2, और यहां पे एक रूल दे रखा है, रूल नंबर 3 सब रूल नंबर 1 करके। रूल 3 में सब रूल नंबर 1 है, वो रूल दे रखा है, वो ये बोलता है कि अनडिस्क्लोज फॉरेन की जो असेट आपकी मिल जाती है उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, वैल्यू कौन सी डेट की लेनी है मैं आपको बताऊं। पहले तो वैल्यू लेनी है first April of the previous year, मतलब जिस ईयर में वो असेट एओ के नोटिस में आई उस ईयर की फर्स्ट अप्रैल को वैल्यू निकालनी है, वैल्यूएशन डेट रहेगा वो फर्स्ट अप्रैल रहेगा करके, ठीक है। अब एक बात समझिए, यहां पे आपको वैल्यू कैसे निकालनी है, कौन सी वैल्यू लेनी है। तो देखिए जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं कि मैंने क्या किया, फॉर एन एग्जांपल मैंने फॉरेन में कोई असेट खरीदी थी, तो असेट की कॉस्ट है वो 20 लाख थी। जैसे मैं एग्जांपल में अभी थोड़ी देर पहले लिया था कि कॉस्ट है वो 20 लाख थी, लेकिन आज की वैल्यू उसकी ज्यादा हो गई थी। वैल्यूएशन डेट को उसकी जो एनआरवी है वो मान लो 80 लाख है, तो आपको क्या लेना है, राइट आंसर इज आपको 80 लाख लेना है। क्या लेना है, 80 लाख लेना है, आपको 80 लाख है वो 80 लाख आपको लेना है। तो विच एवर इज हायर, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है उसकी कॉस्ट ज्यादा थी और आज की उसकी वैल्यू कम हो गई है, आज उसकी वैल्यू है, there may be some asset that is depreciable asset, तो आज उसकी वैल्यू 15 लाख हो गई है, तो वैल्यू क्या लेनी है, तो जो कॉस्ट और आज की आपकी एनआरवी मतलब वैल्यूएशन डेट की एनआरवी विच एवर इज हायर लेना है, that is the basic funda. Basic funda यह है कि फॉरेन की असेट अगर मिल गई तो उसकी वैल्यू क्या लेनी है, जो उसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी और वैल्यूएशन डेट की एनआरवी क्या है, विच एवर इज हायर ले लो, that is the basic funda. तो देखिए क्या दे रखा है, सबसे पहले कौन सी असेट का वैल्यू क्या लेना है। तो सबसे पहले देखिए जो भी तुम्हारा बुलियन है, ज्वेलरी है, प्रीसियस स्टोन है या फिर आर्टिस्टिक वर्क है। आर्टिस्टिक वर्क का मतलब archaeological collection, drawing, painting, sculptures, any other work of art. ये जो असेट है, बुलियन है, ज्वेलरी है, प्रीसियस स्टोन है, आर्टिस्टिक वर्क है, इनके केस में आपको लेना है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना था, मतलब वो असेट आपने खरीदी कितने में थी फॉरेन में, and NRV on the valuation date, valuation date को उसकी एनआरवी कितनी है, विच एवर इज हायर है वो आपको लेना है। And for this purpose assessee may obtain a valuation report from the valuer recognized by the foreign government. अगर फॉरेन गवर्नमेंट ने कोई वैल्यूअर रिकॉग्नाइज कर रखा है तो उसका आप वैल्यूएशन रिपोर्ट है वो ले सकते हो। जो फॉरेन गवर्नमेंट का रिकॉग्नाइज वैल्यूएशन ऑफिसर है, वैल्यूअर है, रजिस्टर्ड वैल्यूअर है, उसका आप वैल्यू ले सकते हो उसके रिपोर्ट के हिसाब से। तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और दूसरा ले लीजिए NRV on the valuation date. Valuation date क्या होती है मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, first April of the previous year. तो जो first April of previous year है वो वैल्यूएशन डेट है। तो इस साल के स्टार्ट में जो एनआरवी है एंड जितना मैं आपने खरीदा था विच एवर इज हायर।
अब सर अगर मान लो यहां पे आप उसको ऐसे याद रख सकते हैं ना, jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion, ये अपन ने अदर सोर्सेज में भी पढ़ा था। तो इस, इस पूरे सेगमेंट को आप ऐसे याद रख सकते हैं क्योंकि ज्वेलरी यहां पे आ गया, drawing, painting, sculptures, archaeological collection, any other work of art and bullion करके, और प्रीसियस स्टोन्स वगैरह है वो तो ऐसे भी आ जाता है ज्वेलरी में। तो jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art, उसके केस में आपको लेना है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो है उसका ओरिजिनल और NRV on the valuation date whichever is higher है वो आपको लेना है, वो वैल्यू लेनी है आपको, और उस पर थर्टी परसेंट टैक्स भरना है और इसका थ्री टाइम्स जो टैक्स आएगा, टैक्स का थ्री टाइम्स है वो पेनल्टी भरना है। आगे देखिए क्या दे रखा है, अगर आपके पास कोई कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है जो कि फॉरेन के मार्केट में कोटेड है, फॉरेन के मार्केट में कोटेड का मतलब जो फॉरेन के एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट में कोटेड है। एग्जाम्पल के लिए मान लो मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट के शेयर है और जो अनडिस्क्लोज थे, या मेरे पास एप्पल के शेयर है जो अनडिस्क्लोज थे, या मेरे पास टेस्ला के शेयर है जो अनडिस्क्लोज थे और वो कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है, तो उसके केस में क्या करने का कि वो जो शेयर आपने खरीदे कितने में थे उसकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी है वो ले लो, और दूसरा average of the lowest and highest price on the valuation date in the established security market. जो फॉरेन में, जैसे फॉर एन एग्जांपल यूएस में नेस्डेक में ये ट्रेड होते हैं, तो नेस्डेक में जो टेस्ला का शेयर है एज वेल एज द, मान लो मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट के भी शेयर है, मेरे पास एप्पल के भी शेयर है, तो उनका हाईएस्ट और लोएस्ट कितना था, हाईएस्ट और लोएस्ट उस दिन का कोट कितना था, आप उसका एवरेज ले लीजिए। वो एवरेज वैल्यू कौन सी डेट को लेनी है, वैल्यूएशन डेट। वैल्यूएशन डेट का मतलब first April of previous year. तो first April of previous year means current year का आपका वैल्यूएशन डेट जो है, जिस ईयर में एओ को पता चला उस ईयर का जो वैल्यूएशन डेट रहेगा फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल को उसका एवरेज लेना है लोएस्ट और हाईएस्ट प्राइस का एवरेज लेना है करके, ठीक है। लोएस्ट और हाईएस्ट प्राइस का आपको एवरेज लेना है, वो एवरेज आपका आ जाएगा एफएमवी और बेटा cost of acquisition whichever is higher. लेकिन मान लो वैल्यूएशन डेट को ट्रेडिंग नहीं हुई तो सीधी सी बात है लास्ट ट्रेडिंग सेशन का ले लो भाई। अगर मान लो यहां वैल्यूएशन डेट को ट्रेडिंग नहीं हुई तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का एवरेज ले लो हाईएस्ट और लोएस्ट का। तो देखिए क्या दे रखा है, If no trading of such share or security on the valuation date, then average of the lowest and highest price of immediately preceding the valuation date when such share or security traded in the established security market. भाई लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हाईएस्ट लोएस्ट क्या था उसका एवरेज ले लीजिए। तो देखो बड़ा सिंपल है। सबसे पहले jewellery, drawing, painting, sculpture, any other, like jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and bullion, इसका क्या करने का, जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट थी और NRV on the valuation date. Valuation date का मतलब जिस ईयर में पता चला उस ईयर की फर्स्ट अप्रैल वैल्यूएशन डेट है, तो फर्स्ट अप्रैल को जो एनआरवी रहेगा और जितना आपका ओरिजिनल कॉस्ट था विच एवर इज हायर। दूसरा जो कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी अगर आपका फॉरेन का मिल गया तो, तो उसके केस में आप एक काम करो, उसका ओरिजिनल कॉस्ट कितना था, आपने कितने में खरीदा था, और दूसरा वैल्यूएशन डेट को उसका हाईएस्ट और लोएस्ट का एवरेज लेना है। वैल्यूएशन डेट मतलब first April of the previous year, तो first April of previous year को लोएस्ट और हाईएस्ट का एवरेज ले लो एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट में जो फॉरेन का है, जैसे नेस्डेक है। अब एक बात समझना, अगर उस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का ले लो। उसके बाद में पॉइंट नंबर थ्री को आप थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए।
पॉइंट नंबर फोर पे चलते हैं। पॉइंट नंबर फोर क्या बोलता है कि अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी के केस में क्या होगा, other than equity share, equity share को छोड़ के अगर आपके पास फॉरेन का कोई भी अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है, इक्विटी शेयर को छोड़ के, मतलब फॉरेन के बॉन्ड से मान लो, फॉरेन गवर्नमेंट के किसी के डिबेंचर है, फॉरेन की किसी कंपनी के प्रेफरेंस शेयर है, इक्विटी शेयर को छोड़ के प्रेफरेंस शेयर्स वगैरह है, तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी है? तो आप एक काम करो, जो ओरिजिनल उसकी एक्चुअल कॉस्ट थी वो लीजिए, और दूसरा NRV on the valuation date, valuation date को जो एनआरवी आता है वो ले लीजिए, whichever is higher. Note, for this purpose assessee may obtain the valuation report from the valuer recognized by the foreign government. Foreign government ने जो रिकॉग्नाइज्ड वैल्यूअर है उसकी रिपोर्ट आप ले सकते हो। तो जो भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और NRV on the valuation date whichever is higher. अब एक बात बताओ, इमूवेबल प्रॉपर्टी का क्या करना है? तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या था और NRV on the valuation date, यहां पे भी for this purpose assessee may obtain the valuation report from the valuer recognised by the foreign government. तो एक बात बताओ, अगर मैं यहां पे आपको इन सिंपल वर्ड बताना चाहूं तो ये कह क्या रहे हैं? ये कह रहे हैं कि असेट की वैल्यू आपको क्या लेनी है, जो आपकी ओरिजिनल कॉस्ट थी और NRV as on valuation date whichever is higher. वही तो वाली बात कर रहे हैं ये लोग। ये क्या कर रहे हैं, देखो आपका jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art, bullion के केस में भी वही कॉस्ट और एनआरवी व्हिचएवर इज हायर। भाई कोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी के केस में भी तो वही कह रहे हैं कि जो आपकी ओरिजिनल कॉस्ट थी और NRV on the valuation date whichever is higher. NRV का मतलब यहां पे कोटेड के केस में आपको लोएस्ट और हाईएस्ट का एवरेज लेना है। जिस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई वैल्यूएशन डेट को तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का ले लीजिए। अब एक बात समझना, बाकी अगर कोई अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी है इक्विटी शेयर को छोड़ के, तो आप एक काम करिए, जो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी और NRV as on valuation date. Immovable property के केस में भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और वैल्यूएशन डेट को एनआरवी कितना है व्हिचएवर इज हायर ले लीजिए। अब एक बात समझना, next is a bank account. Bank account is very special. Bank account में ये लोग क्या बोलते हैं पता है, कि मान लो फॉरेन का आपका बैंक अकाउंट मिल गया, तो बैंक अकाउंट में जितना आपका डिपॉजिट हुआ है, जितना आपका डिपॉजिट हुआ है वो डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल कर दो। आप डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल कर दो करके, ठीक है, जितना डिपॉजिट हुआ है वो डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल कर दो, वो वैल्यू आ जाएगी, वो वैल्यू आपको लेनी है। देखो इसमें सिंपल है कि बैंक अकाउंट मिल गया तो जितना आपका डिपॉजिट हुआ है ना वो डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल कर दो। एग्जाम्पल लेते हैं, फॉर एन एग्जाम्पल यहां पे एक बंदा है जिसका नाम है mister, for an example mister Vijay, mister Vijay करके एक बंदा है करके, ठीक है, Vijay Mallya for an example. उसने क्या किया, स्विस बैंक में अकाउंट खुलवाया। अब स्विस बैंक में जो अकाउंट खुलवाया, अब यहां बैंक अकाउंट में एक होता है डिपॉजिट और एक होता है विड्रॉल करके, ठीक है।
तो डिपॉजिट उसने सबसे पहले कराया, फॉर एन एग्जांपल $10,000 डिपॉजिट कराया, उसके बाद उसने $20,000 डिपॉजिट कराया, उसके बाद उसने $6,000 है उसका विड्रॉ किया, और $6,000 से विड्रॉ करके फॉर एन एग्जांपल कुछ खर्चा किया होगा फॉरेन में, हो सकता है उसने उसके लिए कुछ कपड़े खरीदे, कुछ भी किया होगा। उसके बाद में उसने $30,000 और डिपॉजिट किया, उसके बाद उसने मान लो $40,000 और डिपॉजिट किया, उसके बाद उसने उसमें से $10,000 है वो निकाल दिया। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या विड्रॉल वाला लेस करना है? आंसर इज बैलेंस पे नहीं लगेगा टैक्स। टैक्स किस पे लगेगा? बैंक अकाउंट के केस में आप एक काम करो कि जो तुम्हारा deposit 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 है ना, उसका आप क्या करो, टोटल कर दो। मतलब in simple word bank account का जो क्रेडिट साइड है ना उसकी टोटल कर दो, वो तुम्हारी वैल्यू आ गई, उस पर टैक्स भर दो। आप बोलोगे सर इसमें तो हमने विड्रॉ भी किया, अरे विड्रॉ किया हमको उससे क्या मतलब भाई, हमको उससे क्या मतलब, फॉरेन का कोई बैंक अकाउंट था, हमको पकड़ में आ गया, तो पकड़ में आ गया तो उसमें डिपॉजिट डिपॉजिट कितना था ना, उस डिपॉजिट डिपॉजिट की आप टोटल कर दो। जो तुम्हारा डिपॉजिट डिपॉजिट है ना वो total deposit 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 की आप टोटल कर दो, इस टोटल वैल्यू को आप ले लीजिए और उस टोटल वैल्यू है वो तुम्हारे असेट की वैल्यू आ जाएगी। विड्रॉल को आपको लेस नहीं करना है। लेकिन मान लो फॉरेन में आपके दो बैंक अकाउंट है और आपने क्या किया, एक बैंक अकाउंट से विड्रॉ करके और दूसरे में डिपॉजिट किया, तो फिर एक बात बताओ, वो फिर डिपॉजिट में आप नहीं लोगे, बड़ा सिंपल है। क्योंकि एक बात बताओ, मेरे पास में दो फॉरेन में बैंक अकाउंट है, एक स्विट्जरलैंड में और एक कनाडा में। अब स्विट्जरलैंड की बैंक से मैंने विड्रॉ किया और वही पैसा कैनेडियन बैंक में जमा किया, तो भाई स्विट्जरलैंड की बैंक के डिपॉजिट में वो आ गया होगा, तो फिर कनाडा की बैंक के डिपॉजिट में वो मेरे को नहीं लेना, क्योंकि अगर आपने एक ही अकाउंट से विड्रॉ करके और किसी दूसरे अकाउंट में डिपॉजिट किया या उसी अकाउंट में डिपॉजिट किया तो फिर वो डिपॉजिट में नहीं आएगा करके, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वो दूसरे वाले अकाउंट कैलकुलेट करते टाइम उसमें आ गया होगा ना। बड़ा सिंपल है। तो देखिए क्या दे रखा है यहाँ पे, समझने की कोशिश करना, बैंक अकाउंट का क्या होगा। तो बैंक अकाउंट आप एक काम करिए, the sum of the all the deposit made since the date of opening of account, मतलब जिस दिन अकाउंट खोला था उस दिन से तुमने कितना डिपॉजिट किया उसका सम कर दीजिए, उसकी टोटल कर दीजिए। और where such account is already declared earlier, अगर मान लो पहले वो अकाउंट आपने ऑलरेडी पहले डिक्लेयर कर चुके हैं, tax penalty paid on sum of all deposit made since the date of such declaration. अब एक बात बताओ, अगर मान लो आपने जो है वो पहले उस अकाउंट को डिक्लेयर कर दिया था और उसमें उस पे जो टैक्स पेनल्टी बनता था वो पे कर दिया था, तो फिर उसके बाद में आपका कितना डिपॉजिट हुआ है वो ही लेना है। जैसे एग्जांपल के लिए BLACK MONEY ACT आया ना, तो इन्होंने बोला था 1 अप्रैल 2015 को आप चाहे तो डिक्लेयर कर सकते हैं आपकी BLACK MONEY फॉरेन वाली असेट, तो किसी ने डिक्लेयर की नहीं, बट अगर मान लो वो अकाउंट डिक्लेयर कर चुके हो और उस पर टैक्स भर चुके हो तो उसके बाद में जो डिपॉजिट हुआ होगा वो ही अपन कंसिडर करेंगे, उसके बाद में जो डिपॉजिट हुआ होगा वो ही अपन कंसिडर करेंगे। तो इस पॉइंट को वापस पढ़ेंगे।
The sum of the all the deposit made since the date of opening the account or where such account is already declared earlier and tax paid on the sum of all deposit made since the date of such declaration, मतलब डिक्लेरेशन के बाद में फिर जो डिपॉजिट हुआ वो आपको कंसिडर करना है। तो बेटा आपने अगर वो अकाउंट पहले डिक्लेयर कर चुके हैं करके, ठीक है, तो उसके बाद में फिर डिक्लेरेशन पे टैक्स भर दिया था आपने, तो उसके बाद में जो डिपॉजिट हुआ वो आपको लेना पड़ेगा। एक नोट दे रखा है, any deposit made from the withdrawal of the account then such deposit shall not be considered. अगर आपने कोई विड्रॉ करके और वही पैसा आपने डिपॉजिट कर दिया, अगर आपने कोई विड्रॉ किया और वो पैसा वापस कहीं डिपॉजिट किया तो वो वाला आपका नहीं आएगा। तो any deposit made from the withdrawal of the account then such deposit shall not be consider, वो वाला डिपॉजिट नहीं आएगा करके, ठीक है। चलिए अब एक बात बताओ, फॉरेन का अगर मान लो अनकोटेड इक्विटी शेयर है तो उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे? फॉरेन का अगर आपका अनकोटेड इक्विटी शेयर मिल गया, अनकोटेड इक्विटी शेयर मिल गया तो क्या करेंगे? अब आप बोलोगे अनकोटेड इक्विटी शेयर में तो अपन ने बहुत बार देखा हुआ है, तो सेम वही वाला प्रोसेस यहां पे भी रहेगा कि A plus B minus L multiply by PV divide by PE करके। ये अपन ने देखा था लास्ट एक्रिएटेड इनकम देखते टाइम। एक्रिएटेड इनकम में भी ऐसा ही था कि ट्रस्ट के पास मान लो किसी कंपनी के अनकोटेड शेयर है, मैंने एयर इंडिया का एग्जाम्पल लिया था, ऐसे ही मैंने बायबैक में भी पढ़ाया था, ऐसे ही मैं आपको वापस यहां पे पढ़ा रहा हूं। एक बात समझो, अगर आपके पास अनकोटेड इक्विटी शेयर है, जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, मेरे पास हुआ गया कि मेरे पास एक कंपनी है यूएसए की और वहां की एक कंपनी है किन प्राइवेट लिमिटेड, और किन प्राइवेट लिमिटेड के दस हजार शेयर है। अब एक बात बताओ, दस हजार शेयर मैंने एक्वायर किए थे जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, अब उसकी एनआरवी कैसे निकालोगे वैल्यूएशन डेट को? तो बढ़िया सी चीज है, उसकी एनआरवी कैसे निकालनी है, तो एनआरवी निकालने के लिए आप एक काम करो, A plus B minus L divide by P multiply by PV. बड़ा सिंपल है कि इस कंपनी का वैल्यूएशन डेट को एनआरवी निकालने के लिए वैल्यूएशन डेट को आप उसकी औकात निकाल दो, उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू निकालो। इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे निकालोगे, तो ए का मतलब आप एक काम करिए, असेट ले लीजिए और असेट्स में आपको टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स आपको छोड़ देना है, इनकम टैक्स रिफंड है तो वो आपको लेना है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है तो उसको आपको छोड़ देना है, बाकी असेट्स की बुक वैल्यू लेनी है। लेकिन बेटा जो jewellery, drawing, painting, sculpture, archaeological collection, any other work of art and immovable property है उसकी आपको एनआरवी लेनी है। लाइबिलिटीज आपको बुक वैल्यू पे लेस करनी है, divide by total share capital कितना है और मल्टीप्लाई बाय आपके पास शेयर कैपिटल कितना है, उससे अपन मल्टीप्लाई कर देंगे तो अनकोटेड इक्विटी शेयर्स की वैल्यू आ जाएगी। तो मेरे पास एक किन प्राइवेट लिमिटेड फॉरेन की कंपनी है और इस किन प्राइवेट लिमिटेड के मेरे पास दस हजार शेयर है, उस कंपनी के टोटल शेयर मान लो पचास हजार है, तो इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू आएगा डिवाइड बाय पचास हजार शेयर मल्टीप्लाई बाय दस हजार शेयर, तो ऐसे आपकी वैल्यू आ जाएगी करके, ठीक है। तो देखिए क्या दे रखा है, अनकोटेड इक्विटी शेयर्स के केस में आपको वैल्यू कैसे निकालनी है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ले लीजिए पहले, जो भी आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है वो आप ले लीजिए।
और दूसरा लीजिए A plus B minus L divide by P multiply by PV. इसका मतलब क्या हुआ, A means book value of all asset लीजिए but other than covered in B, जो बी में कवर्ड है उसको छोड़ के, but exclude TDS advance tax आपको नहीं लेना, but excess of the income tax refund claim अगर कोई है तो वो लेना है, और deferred expenditure shown in the asset side वो नहीं लेना। उसके बाद FMV of the bullion, jewellery, precious stone, artistic work, share security, immovable property as determined in the manner provided in this rule. इस रूल के मैनर्स के हिसाब से उसकी एफएमवी निकालनी है। एंड जो लाइबिलिटीज है वो आपको बुक वैल्यू पे लेनी है, लेकिन लाइबिलिटीज में क्या क्या नहीं लेना है। पेड अप शेयर कैपिटल नहीं लेना है इक्विटी शेयर वाला। Amount set apart for payment of dividend on preference share और इक्विटी शेयर का डिविडेंड अगर सेट अपार्ट किया हुआ है वो लाइबिलिटी नहीं है। रिजर्व एंड सरप्लस आपको नहीं लेना है करके, ठीक है, रिजर्व एंड सरप्लस आपको नहीं लेना है, अदर देन डेप्रीशिएशन रिजर्व आपको लेना है, प्रोविजन फॉर टैक्स आपको नहीं लेना है, प्रोविजन फॉर अनसर्टेन लाइबिलिटी आपको नहीं लेना है, कंटीजेंट लाइबिलिटी आपको नहीं लेना है। बट अगर मान लो dividend payable in respect of cumulative preference share है तो वो आपको लेना है, तो arrear of dividend payable in respect of the cumulative preference share है तो वो आपको लेना है करके, ठीक है। उसके बाद डिवाइड क्या करना है, total amount of paid up equity share capital as shown in the balance sheet और मल्टीप्लाई करना है द पेड अप इक्विटी शेयर आपके पास कितने हैं उससे आप मल्टीप्लाई कर दो, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी अनकोटेड इक्विटी शेयर की। तो आप जो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है और जो ये वैल्यू निकाली विच एवर इज हायर है वो आपको वैल्यू लेनी है, तो विच एवर इज हायर है वो आपकी वैल्यू आ जाएगी करके, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया बड़ा सिंपल सा सिंपल सा फंडा है कि फॉरेन की असेट मिल गई तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी है। तो उसकी वैल्यू निकालने के लिए पहले आप उसकी कॉस्ट ले लो, जो ओरिजिनल कॉस्ट है वो ले लो, और दूसरा आप NRV on the valuation date से मल्टी सॉरी कंपेयर कर लो, विच एवर इज हायर ले लो। NRV on the valuation date होता है जिस ईयर में पता चला उस ईयर की फर्स्ट अप्रैल करके, ठीक है। तो जैसे इस साल में असेट के बारे में पता चला तो इस साल की जो फर्स्ट अप्रैल रहेगी उस डेट की आपको एनआरवी लेना है। लेकिन सर एक बात बताओ, कॉस्ट ऑफ एनआरवी निकालते कैसे है? तो एनआरवी के लिए आपको क्या करना है, देखो बुलियन वगैरह के लिए आप वैल्यूअर फॉरेन का जो है रिकॉग्नाइज वो वैल्यूअर का रिपोर्ट ले लो, तो कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज हायर, ये एफएमवी आ जाएगा। दूसरा कोटेड शेयर में आप एक काम करो कि first April of the previous year का लोएस्ट हाईएस्ट का एवरेज ले लीजिए, अगर उस दिन ट्रेडिंग नहीं हुआ तो पिछले ट्रेडिंग सेशन का। इक्विटी शेयर के केस में जो आपका कॉस्ट है और आज की इंट्रिंसिक वैल्यू उस शेयर की निकाल दीजिए, वो कैसे निकालेंगे, A plus B minus L multiply by PV divide by P. उसके बाद में अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी के केस में वही कॉस्ट और एनआरवी विच एवर इज हायर लीजिए। इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में कॉस्ट और एनआरवी, यहाँ एसडीबी का फंडा नहीं है भाई, फॉरेन में पता नहीं अपने को एसडीबी लॉ है या नहीं, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू फॉरेन में है या नहीं अपने को पता नहीं, तो यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में सिर्फ एनआरवी है, अगर कॉस्ट और NRV whichever is higher. Bank account में क्या करिए, जितना डिपॉजिट हुआ है उसकी टोटल लगा लीजिए, जितना तुम्हारा टोटल डिपॉजिट हुआ है वो टोटल डिपॉजिट है उसकी वैल्यू जो ऐड कर दीजिए, मतलब डिपॉजिट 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 ऐड कर लीजिए करके वो बैंक अकाउंट हो गया। लेकिन अगर मान लो एक बैंक से विड्रॉ करके दूसरी बैंक में डिपॉजिट किया है तो फिर वो वाले डिपॉजिट को छोड़ दीजिए, क्योंकि पहले वाले बैंक में जब आपने डिपॉजिट किया होगा तो वो ऑलरेडी उसमें आ गया होगा ना, तो दूसरे बैंक में उसको कंसिडर नहीं करना। उसके बाद अगर मान लो किसी पार्टनरशिप फर्म एलएलपी एओपी बीओआई में आपका इंटरेस्ट है, पीएसआर है, तो क्या करेंगे?
तो आप एक काम करिए, सबसे पहले उस partnership, foreign partnership firm LLP, AOP, BOI की आप नेटवर्थ निकाल दीजिए। नेटवर्थ कैसे, वो अभी सुना ना, A plus B minus L, वो कर दीजिए। तो देखिए आप एक काम करिए, वैल्यू ऑफ असेट क्या करना है, पहले आप नेटवर्थ ऑफ द असेट निकाल दीजिए। मतलब आपका जो शेयर है किसी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हो, 20% आपका पीएसआर है, या किसी एओपी बीओआई में आपका होल्डिंग है, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या करने का, तो आप एक काम करो, पहले उस एंटिटी की नेटवर्थ निकाल दो, नेटवर्थ। उसके बाद में आप एक काम करो, पहले तो जितना जितना कैपिटल है ना उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर लो, और कैपिटल को छोड़ के जो बाकी बचता है वो आप डिसोल्यूशन रेशियो या पीएसआर में डिवाइड कर लीजिए। तो देखिए पहले आप उस एंटिटी की नेटवर्थ निकाल दीजिए A plus B minus L, और उसके बाद में आप एक काम करिए कि उस पार्टनरशिप फर्म और एओपी बीओआई की वैल्यू निकाली, उसमें से पहला तो जिस जिसका जितना कैपिटल है उसमें डिवाइड कर लीजिए, और उसके बाद में जो बचता है वो डिसोल्यूशन रेशियो, और डिसोल्यूशन रेशियो नहीं है तो आप पीएसआर में डिवाइड कर लीजिए। मैंने एग्जांपल लिया है। तो देखिए first distribute amongst the partner और member in the proportion in which they contributed capital and balance net worth is dissolution ratio or PSR in absence of, absence of the dissolution ratio. Suppose net worth of the firm is 26 lakh है and capital of the partners is as follows. जैसे तीन पार्टनर है, mister A, mister B and mister C, तीनों का कैपिटल 10 लाख, 5 लाख, 2 लाख है। डिसोल्यूशन रेशियो या पीएसआर है वो इक्वल है। तो क्या करोगे आप, पहले देखो 26 लाख में से आप एक काम करिए, पहले 10 लाख, 5 लाख और 2 लाख बांट दीजिए। तो 10 लाख, 5 लाख, 2 लाख, ये टोटल 17 लाख हो गया। तो 10 लाख, 5 लाख, 2 लाख बचा कितना, उसके बाद आपका 9 लाख बचा। 17 लाख माइनस 26 लाख मतलब 26 लाख माइनस 17 लाख, तो 9 लाख बचा, उसको इक्वली बांट दीजिए, 3 लाख, 3 लाख, 3 लाख, तो इतनी वैल्यू आ जाएगी उस पार्टनरशिप फर्म में उस बंदे की। तो जैसे मान लो मैं पार्टनरशिप फर्म में गई पार्टनर हूं, तो उसकी वैल्यू कैसे निकालनी है, आप एक काम करो, पहले पार्टनरशिप फर्म एओपी बीओआई की नेटवर्थ निकाल दो, A plus B minus L कर दीजिए, और उसके बाद में आप एक काम करिए, सबसे पहले तो जितना जितना कैपिटल का बैलेंस है उतना कर लीजिए, और उसके बाद में जो बचता है वो आप क्या करिए, डिसोल्यूशन रेशियो या फिर पीएसआर में डिवाइड कर लीजिए। इसके अलावा अगर कोई और असेट मिल जाती है फॉरेन में तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या NRV on the valuation date whichever is higher कर लीजिए। लेकिन एक बात बताओ, ऐसा भी तो हो सकता है कि वैल्यूएशन डेट से पहले पहले वो असेट आपने बेच दी तो, बट पता चल गया, बट वो असेट बेच दी। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, हुआ क्या कि जैसे फॉर एन एग्जांपल, एक एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल से आप समझ पाओगे। इधर देखो, मैंने क्या किया, एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बीबी, मैंने एक नेपाल में घर खरीदा था और नेपाल में यह घर खरीदा था 19 जुलाई 2012 को।
प्रीवियस ईयर 12-13 को, ठीक है। इसकी वैल्यू थी 20 लाख, मतलब 20 लाख में मैंने खरीदा था। अब हुआ क्या, इस घर को मैंने बेच दिया। बेचा कब? 19 जुलाई 2019 को बेच दिया, सेल कर दिया। और सेल कर दिया फॉर एन एग्जांपल 60 लाख में, 60 लाख में मैं सेल कर चुका हूं इस घर को। अब इस घर को मैंने खरीदा था 20 में, सेल किया 60 में। अब एओ को पता चलता है इसके बारे में प्रीवियस ईयर 23-24 को। तो अब इस साल की आपको इसको BLACK MONEY ACT में असेट की वैल्यू लेंगे, लेकिन क्या लें, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल 2023 ये आपकी वैल्यूएशन डेट है, बट इस डेट को तो असेट है ही नहीं, इस डेट को तो असेट है ही नहीं, क्योंकि असेट तो आप बेच चुके हो पहले 2019 में, बट पता चला। तो लॉ मेकर्स बोलते हैं आप एक काम करो, अगर ऐसा है ना कि असेट आपके वैल्यूएशन डेट से पहले पहले आप बे, बे, बेच चुके हो तो क्या होगा, तो आप एक काम करो, जो आपकी कॉस्ट थी एंड जो आपकी सेलिंग प्राइस थी, which ever is higher, cost और selling price which ever is higher है वो ले लीजिए। तो मेरी कॉस्ट है वो 20 लाख थी, सेलिंग प्राइस 60 लाख थी, तो हायर कितना आ गया, 60 लाख आया, तो 60 लाख है वो आपकी वैल्यू ले लीजिए, 60 लाख है वो आपकी वैल्यू ले लीजिए, 60 लाख रुपए है वो आप वैल्यू ले लीजिए, 60 लाख रुपए आप वैल्यू ले लीजिए। लेकिन एक बात समझना, यहां पे हो सकता है आपने अगर ये किसी को असेट गिफ्ट कर दी तो, या फिर आपने किसी को इनएडिक्वेट कंसिडरेशन से बेची तो। अब एक बात बताओ, अगर आपने इनएडिक्वेट कंसिडरेशन से बेची या आपने जो गिफ्ट कर दी तो फिर सेल प्राइस तो होगा ही नहीं सफिशिएंट सही वाला। तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि एक काम करो, फिर सेल वैल्यू की जगह आप ले लीजिए एफएमवी करके, ठीक है, FMV on the date of sale, मतलब सेल या ट्रांसफर की डेट पे जो एफएमवी था, फेयर मार्केट वैल्यू, वो निकाल लीजिए। तो फॉर एन एग्जांपल मैंने क्या किया, ये असेट को बेचा नहीं, किसी को गिफ्ट कर दिया, तो गिफ्ट कर दिया, तो गिफ्ट की डेट है वो 19 जुलाई 2019 है, उस डेट को इसकी फेयर मार्केट वैल्यू कितनी थी वो निकाल दीजिए। तो आपकी कॉस्ट और fair market value whichever is higher है वो ले लीजिए। तो देखिए क्या दे रखा है, asset transfer before valuation date, valuation date से पहले पहले आप असेट की बिकवाली कर चुके हो, तो क्या होगा, जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी और sale value whichever is higher, but if asset transfer without consideration और इनएडिक्वेट कंसिडरेशन, देन जो भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है और FMV on the date of transfer whichever is higher है वो आप ले लीजिए। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और FMV and on the date of transfer whichever is higher है वो आप ले लीजिए। अब एक बात समझना, यहां पे एक बहुत ही सुंदर सा एक एग्जांपल है, इससे आपको समझ में आएगा थोड़ा, बहुत बढ़िया वाला है, आपको यहां ध्यान देना क्योंकि ऐसा सेम एग्जांपल आईसीएआई ने अपने मटेरियल में भी दे रखा है। समझना कि where a new asset is acquired out of the consideration received on account of transfer of an old asset or withdrawal from the bank account, then FMV of such old asset or bank account shall not be considered. मतलब आप एक बात बताओ, अगर पुराने असेट को बेच के आपने कोई नया असेट खरीदा है तो नए असेट की वैल्यू में अगर वैल्यू आ गई है तो फिर पुराने असेट्स की वैल्यू आपको नहीं लेनी है। एक बार इसका मैं एग्जांपल दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। समझते हैं इसमें बोला क्या है कि where new asset is acquired out of consideration received on account of transfer of an old asset. Means आपने ओल्ड असेट बेचा और उससे आपने नया असेट खरीदा। अब एक बात बताओ, या फिर आपने बैंक से विड्रॉ करके आपने कोई नया असेट खरीदा और वो नए असेट की वैल्यू में ले रहे हो तो आपको पुराने असेट्स की वैल्यू नहीं लेना है, मतलब उस पर टैक्स नहीं लगेगा। बड़ा लॉजिकल है। एक एग्जांपल लेते हैं, आपको मैं समझाता हूं। इधर देखो सब लोग, इधर देखो, ध्यान दो, इधर इधर ध्यान दो। हुआ क्या कि मान लो मेरा एक ये घर था, समझना हाँ, ये मेरा घर था और ये मैंने घर खरीदा था 19 जुलाई 1997 को, और इसकी जो कॉस्ट थी ये था नेपाल में। बोला सर कम से कम एग्जाम्पल तो कंट्री कोई ऐसे फॉरेन वॉरेन के लिए, नेपाल एकदम पड़ोसी देश है ना अपना, दोस्त वाला। चलो तो कॉस्ट कितनी थी नेपाल की? एक घर था नेपाल में, कॉस्ट थी दो लाख, दो लाख में घर खरीदा था। मैंने इस घर को बेच दिया टेन या सिक्सटीन जुलाई 2008 में, और इस घर को सेल किया फॉर एन एग्जाम्पल 15 लाख, 15 लाख में सेल कर दिया। तो मुझे बताओ वैल्यू ऑफ असेट कैसे निकालोगे? अभी मैंने सिखाया, अगर वैल्यूएशन डेट से पहले पहले बेच चुके हो तो जो उसका कॉस्ट था और selling price whichever is higher, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहां पे सेलिंग प्राइस मतलब 15 लाख है तो मुझे यहां पे वैल्यू लेनी पड़ेगी 15 लाख, 15 लाख लोगे। लेकिन एक बात समझना, यही 15 लाख फिर मैंने नेपाल में एक बैंक अकाउंट में जमा कराया, बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कराया। तो बैंक अकाउंट के डिपॉजिट कराया तो एक बात बताओ, जब मैं बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा रहा हूं, जब मैं बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा रहा हूं तो डिपॉजिट वाले में ऑलरेडी आ चुका होगा ना भाई, बैंक की वैल्यू निकालूंगा तो उसमें डिपॉजिट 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 में ये 15 लाख ऑलरेडी आ चुका होगा ना। तो जब ये 15 लाख बैंक के डिपॉजिट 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 लेते टाइम आ चुका है तो फिर मुझे इस असेट की वैल्यू नहीं लेनी है फिर, क्योंकि बैंक अकाउंट की टोटल में आ गया ना भाई वो, अरे भाई बाबू वो बैंक अकाउंट की टोटल में आ गया ना। तो जब बैंक अकाउंट की टोटल में आ गया, जब बैंक अकाउंट की टोटल में आ गया तो फिर इस वैल्यू लेने, इसकी 15 लाख नहीं लेंगे, फिर बैंक डिपॉजिट वाला है वो डिपॉजिट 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 की टोटल में से ले लेंगे ना, आगे जाएगा ना वो तो 15 लाख ऑलरेडी। आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूं? आप समझ रहे हो ना मैं जो बोल रहा हूं? आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूं? कि अगर मान लो ये घर मैंने नेपाल में इस डेट को खरीदा था, इस डेट को बेच दिया, तो इसकी वैल्यू आज की डेट में आपको 15 लाख लेना चाहिए था, क्योंकि कॉस्ट और selling price whichever is higher 15 lakh. But भाई ये 15 लाख मान लो मैंने नेपाल के एक बैंक अकाउंट में डाला, तो नेपाल का वो फॉरेन का बैंक अकाउंट, तो बैंक अकाउंट की वैल्यू लेते टाइम आप 15 लाख ऑलरेडी डिपॉजिट में ऐड करोगे ना, तो जब आप ऑलरेडी ऐड करोगे तो फिर इसको आपको लेने की जरूरत नहीं, इस 15 लाख को इसमें नहीं लोगे, जो बैंक अकाउंट है वो बैंक अकाउंट में आप कंसिडर कर लोगे। समझ रहे हो? चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। हुआ क्या, फॉर एन एग्जांपल मेरा एक बैंक अकाउंट है, मेरा एक बैंक अकाउंट है और ये बैंक अकाउंट में अकाउंट्स जो है बैंक अकाउंट है वो बैंक अकाउंट में डिपॉजिट हो रहा है। अब डिपॉजिट हो रहा है, डिपॉजिट हो रहा है, डिपॉजिट हो रहा है। अब एक बात समझिए, डिपॉजिट हुआ पहले टेन थाउजेंड डॉलर, फिर वापस हुआ ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, फिर वापस हुआ थर्टी थाउजेंड डॉलर। तो टोटल डिपॉजिट जो है वो आ गया ten twenty sixty thousand dollar, sixty thousand dollar है, ये टोटल डिपॉजिट है। अब एक बात समझना, इसी अकाउंट से मैंने विड्रॉ करके और फॉर एन एग्जांपल सेवन थाउजेंड डॉलर में मैंने एक घर खरीदा, सेवन थाउजेंड डॉलर में मैंने एक घर खरीदा, ठीक है, और ये घर खरीदा फॉर एन एग्जांपल यूएसए में, यूएसए में घर खरीदा, सेवन थाउजेंड डॉलर कहां से विड्रॉ किया, बैंक से, बैंक से विड्रॉ किया सेवन थाउजेंड डॉलर, यूएसए में घर खरीदा। तो इसकी कॉस्ट कितनी आ गई, सेवन थाउजेंड डॉलर। अब एक बात बताओ, इसकी मान लो आज की डेट में वैल्यूएशन डेट को एनआरवी है वो फॉर एन एग्जांपल forty thousand dollar है, तो मुझे बताइए यहां घर की वैल्यू है वो फोर्टी थाउजेंड डॉलर आ गई। अब एक बात बताओ, जब घर की वैल्यू फोर्टी थाउजेंड डॉलर आई तो आज की डेट में आपको BLACK MONEY ACT में असेट की वैल्यू लेते टाइम आप इस घर को ले रहे हो, आंसर इज यस, तो घर को ले रहे हो। तो बेटा बैंक की वैल्यू में एक बात बताओ, ये जो सेवन थाउजेंड डॉलर आपने विड्रॉ किया था ये इसी बैंक से तो किया होगा, ये डिपॉजिट डिपॉजिट में से ही तो किया होगा। ये जो डिपॉजिट डिपॉजिट आपने कर रहे हो, इस डिपॉजिट डिपॉजिट में से ही तो ये सेवन थाउजेंड विड्रॉ किया था। तो डिपॉजिट आप ऑलरेडी सिक्सटी थाउजेंड डॉलर यहां ले चुके हो, इसी में से विड्रॉ करके आपने घर लिया, घर की वैल्यू आज फोर्टी थाउजेंड डॉलर है। तो जब घर की वैल्यू फोर्टी थाउजेंड डॉलर ये असेट में आ रहा है तो फिर बैंक में नहीं आएगा। तो बैंक में से मैं क्या करूंगा, यहां सेवन थाउजेंड डॉलर है वो लेस कर दूंगा और बैंक की वैल्यू है वो मेरी फिफ्टी थाउजेंड थ्री थाउजेंड डॉलर बच जाएगी। जो बैंक की वैल्यू है वो बैंक की वैल्यू है वो फिफ्टी थ्री थाउजेंड डॉलर बच जाएगी। तो बड़ा सिंपल है कि देखो, अगर आपने पुरानी असेट बेच के और कोई नई असेट खरीदी या फिर बैंक से विड्रॉ करके आपने कोई असेट खरीदी, तो उस पर्टिकुलर केस में अगर नई असेट आ रही है तो उस पर्टिकुलर केस में वो पुरानी असेट नहीं आएगी। इन सिंपल वर्ड, तो इस लैंग्वेज को एक बार वापस से रीड करेंगे क्या लिखा हुआ है। देखिए, where new asset is acquired out of consideration received on account of transfer of an old asset or withdraw from the bank account, then FMV of such old asset or bank account shall not be considered. एक एग्जांपल लिया, इस एग्जांपल से आप समझने की कोशिश करता, मैंने सब चीजें इस एग्जांपल के थ्रू क्लेरिफाई की है। तो देखिए, सबसे पहला House A located in country outside India was bought in 1995 में खरीदा था 15 लाख में, ठीक है। It was sold in 2000 for the 22 lakh, तो खरीदा 15 लाख में था और इसको 22 लाख में बेच दिया। तो आज की डेट में अगर आप इसकी वैल्यू लोगे तो वैल्यू कितनी लेंगे अपन, 22 लाख लेंगे, 22 लाख लेंगे, 22 लाख है वो वैल्यू लेंगे। लेकिन क्या हुआ, this amount was deposited in the bank account in that country. आपने वो पैसा बैंक अकाउंट में डाल दिया तो अब बैंक की वैल्यू में आ जाएगा 22 लाख। तो भैया अब इस हाउस की वैल्यू आपको नहीं लेनी है, ये जो हाउस ए है उस हाउस ए की वैल्यू आपको नहीं लेनी है, क्योंकि वो बैंक की वैल्यू में ऑलरेडी आ गया होगा ना। बैंक में आपने पूरा 22 लाख डाला और 22 लाख जब बैंक में डाला तो बैंक की वैल्यू में आ गया ना डिपॉजिट में, तो फिर आपके हाउस की वैल्यू है वो नहीं लेनी है करके, ठीक है। तो देखिए यहां पे आगे क्या दे रखा है, आगे दे रखा है in the year 2001 another house B was purchase for 35 lakh. आपने क्या किया, 2001 में एक और घर खरीदा जिसको हाउस बी बोल रहे हैं, हाउस बी खरीदा। The investment in house B was made through the withdrawal from the bank account. आपने बैंक अकाउंट से विड्रॉ करके और एक हाउस खरीदा 35 लाख में। In the foreign country, house B has not been transfer before the valuation date and its value as on valuation date is 48 lakh. अब आपने जो हाउस बी खरीदा उसकी वैल्यू 48 लाख है, तो अब ये 48 लाख आ रहा है करके, ठीक है, तो बेटा 35 लाख बैंक अकाउंट में नहीं आएगा, 35 लाख है वो बैंक अकाउंट के जो डिपॉजिट है उसमें से मैं लेस कर दूंगा, क्योंकि आपने उस बैंक से विड्रॉ करके ही तो ये घर खरीदा था 35 लाख में और उसकी वैल्यू आज 48 लाख है, तो 48 लाख आप यहां ले रहे हो, तो 35 लाख आपको बैंक अकाउंट में से क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा। तो देखिए क्या दे रखा है, assuming that the value of foreign bank account as computed is 60 lakh, तो फॉरेन बैंक अकाउंट की वैल्यू है वो 60 लाख है, तो 60 में से मैं क्या करूंगा, 35 लाख है वो लेस कर दूंगा। तो देखो सबसे पहले तो हाउस ए जो 22 लाख का था, दैट इज 15 लाख और 22 लाख, which ever is high, 22 lakh आप नहीं लोगे because it is invested in foreign bank account, तो उसकी वैल्यू नील आ जाएगी। दूसरा आपका फॉरेन बैंक है उसका 60 लाख है, लेकिन उसी में से आपने विड्रॉ करके 35 लाख में दूसरा घर खरीदा था जो कि 48 लाख का है और आज वो घर की वैल्यू ले रहे हैं, तो भैया ये 35 लाख है वो आप लेस कर दो, तो 25 लाख है वही बैंक की वैल्यू आएगी और बेटा 48 लाख है ये इस घर की वैल्यू आ जाएगी। अब एक बात बताओ, अगर कोई भी फॉरेन करेंसी है तो उसको इंडियन करेंसी में कैसे कन्वर्ट करोगे? तो इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करने के लिए आप एक काम करो, वैल्यूएशन डेट जो आपकी है फर्स्ट अप्रैल, उसको आप आरबीआई का रेफरेंस रेट ले लो। तो rate of conversion of currency use for determining FMV of the asset, तो आप एक काम करो कि जो भी अगर मान लो आपने डॉलर में निकाला है तो उसको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करने के लिए आरबीआई की रेफरेंस रेट ले लो वैल्यूएशन डेट को। लेकिन मान लो फॉर एन एग्जांपल ऐसी कोई कंट्री है जिसकी करेंसी से आरबीआई की डायरेक्ट रेफरेंस रेट अवेलेबल नहीं है, जैसे फॉर एन एग्जांपल आपने बरमूडा में कोई असेट खरीदी थी, अब बरमूडा की जो करेंसी है उसकी डायरेक्ट आरबीआई की रेफरेंस रेट अवेलेबल नहीं है, तो आप एक काम करो उसको पहले यूएस डॉलर में कन्वर्ट करो और यूएस डॉलर के बाद में फिर आप इंडियन रुपीज में कन्वर्ट कर लो, बिकॉज यूएस डॉलर और इंडियन रुपीज का कन्वर्जन रेट आपको मिल जाएगा। तो देखिए क्या दे रखा है, If RBI reference rate is not given, then FMV of such asset shall be converted in US dollar from the foreign currency and thereafter US dollar to the Indian currency by the RBI reference rate. Valuation date क्या माना जाएगा? देखो, अगर आप असेट पहली बार में डिक्लेयर कर देते, क्योंकि एक बार उन्होंने डिक्लेरेशन का ऑप्शन दिया था, ये जब एक्ट आया 2015 में तो आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन दिया था, अगर आपने डिक्लेयर कर दिया पहले तो, तो वैल्यूएशन डेट फर्स्ट जुलाई 2015 थी, अदरवाइज आपकी वैल्यूएशन डेट है in any other case first April of previous रहेगी। आपको ये याद रखना है first April of previous year is a valuation date करके, ठीक है। चलिए उसके बाद कुछ डेफिनेशन दे रखी है, उसको आप छोड़ दीजिए। अब एक बात समझो, इस एक्ट में कौन कौन सी असेट आएगी, मतलब scope of the undisclosed foreign undisclosed income और असेट कौन कौन सी आएगी। अनडिस्क्लोज का मतलब क्या, तो देखिए the total undisclosed foreign income और asset for any previous year would be, कौन सी वाली आएगी, जिसको आपने अपने रिटर्न में नहीं बताया, जिसको आपने अपने रिटर्न में नहीं बताया या फिर आपने रिटर्न ही फाइल नहीं किया। इनकम टैक्स में आपको रिटर्न फाइल करना था, आपने रिटर्न फाइल किया ही नहीं और उस इनकम को आपने अपने रिटर्न में नहीं बताया या फिर रिटर्न ही फाइल नहीं किया। तो देखिए, income from source located outside India which has not been disclosed in the ROI file under Income Tax Act 1961 on or before the due date under section 139(1) or the belated return of income under section 139(4) और revised return under section 139(5). तो आपने 139(1), 139(4), 139(5) के रिटर्न में नहीं बताया इनकम को, या फिर income from source located outside India in respect of which return is required to be file, आपको रिटर्न फाइल करना था बट आपने नो रिटर्न फाइल, आपने रिटर्न ही फाइल नहीं किया। या फिर कोई value of undisclosed asset located outside India, India के बाहर कोई असेट थी जिसको आपने इंडिया में बताया नहीं, क्योंकि आपको पता है आजकल आईटीआर ऐसे होते हैं जिसमें आपको फॉरेन असेट की डिटेल देनी पड़ती है, आप दे ही नहीं रहे हो, तो आपने डिटेल नहीं दी तो उसको अपन यहां पे कंसिडर कर लेंगे। लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखना, अगर BLACK MONEY में आपकी फॉरेन की कोई इनकम मिलती है तो उसके सामने कोई खर्चा अलाउ नहीं होगा, कोई भी खर्चा, कोई भी लॉसेस अलाउ नहीं होगा। मतलब फॉरेन की इनकम मिली वो सीधी ग्रॉस टैक्सेबल होगी, ग्रॉस इनकम टैक्सेबल होगी, उसके सामने कोई भी खर्चा वर्चा है वो आपको अलाउ नहीं होगा। एक और चीज इन्होंने बताई कि अगर मान लो कोई इनकम है वो ऑलरेडी इनकम टैक्स एक्ट में असेस हो चुकी है, इनकम टैक्स एक्ट में आपने ले लिया, तो क्या BLACK MONEY ACT में वापस आप लोगे क्या? आंसर इज नो। और वाइस वर्सा, अगर कोई इनकम है अनडिस्क्लोज इनकम, वो अगर BLACK MONEY ACT में आ गई है तो उसको वापस से इनकम टैक्स एक्ट में अलग से फिर असेस नहीं करेंगे, और नहीं तो बेचारा असेसी है उसको मर जाना पड़ेगा करके, ठीक है। तो अगर कोई भी इनकम है वो इनकम इंडिया के बाहर की थी और उसको अगर आपने इनकम टैक्स एक्ट में ऑलरेडी ले चुके हो तो उस पर BLACK MONEY ACT नहीं लगेगा, या अगर BLACK MONEY ACT में उस इनकम को लिया है तो फिर उस पर जो है वो आपका इनकम टैक्स एक्ट नहीं लगेगा। ये नोट में मैंने बताया। तो देखिए Income from source outside India is already included in any assessment or reassessment in income tax. Income tax में ऑलरेडी ले लिया है सेक्शन 29 मतलब पीजीबीपी में या 43 सीबी पीजीबीपी की सेक्शन होती है, अदर सोर्सेज में, ट्रांसफर प्राइसिंग में कहीं ले लिया है। Then such income shall not be included in total undisclosed foreign income. उस पर फिर BLACK MONEY ACT में नहीं लेना। या फिर एनी इनकम और asset is included in undisclosed foreign income asset under this act, मतलब BLACK MONEY ACT में ले लिया है, then such income और asset shall not be included in the income tax act. भाई इनकम टैक्स एक्ट में फिर आप उसको नहीं लोगे। This is the last part, उसके बाद ये टॉपिक कंप्लीट करके, ठीक है, सिर्फ एक डेफिनेशन वाला पार्ट बचेगा। अब एक बात समझो, computation of total undisclosed foreign income या असेट की वैल्यू जब आप निकालते हो तो पहली चीज तो उसके सामने कोई भी लॉसेज अलाउ नहीं होते, कोई भी खर्चे अलाउ नहीं होते करके, ठीक है, कोई भी खर्चे कोई भी लॉसेस आपके अलाउ नहीं है। इन सिंपल वर्ड आपको ग्रॉस इनकम है वो टैक्सेबल होगी। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या बोलता है, एक्सपेंसेस और set off of losses not to be allowed against undisclosed foreign income. तो जो अनडिस्क्लोज फॉरेन इनकम है उसके सामने कोई भी आपके एक्सपेंडिचर अलाउ नहीं, कोई भी तुम्हारे लॉसेस वगैरह है वो अलाउ नहीं होंगे। लेकिन एक बात बताओ, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने जो फॉरेन में कोई असेट खरीदी थी वो असेट आपने कुछ पैसा व्हाइट का लगाया था, कुछ पैसा ब्लैक का लगाया था, तो बेटा उसमें जितना पैसा आपने व्हाइट का लगाया था वो लेस कर देंगे। बड़ा लॉजिकल है कि भाई फॉरेन में आपने, फॉर एन एग्जांपल, एक एग्जांपल लेते हैं, मैंने क्या किया, माइक्रोसॉफ्ट के शेयर खरीदे थे। अब माइक्रोसॉफ्ट के शेयर मैंने 27 लाख के खरीदे थे, बट उसमें से मैंने 15 लाख तो व्हाइट का पैसा लगाया था जो डिस्क्लोज था, और मैंने बाकी वाला जो है ओनली 12 लाख वो मैंने ब्लैक का लगाया था। तो जितना ब्लैक का पैसा लगाया था वो लेस हो जाएगा भाई, सॉरी जितना ब्लैक का पैसा लगाया था वही वाला कंसिडर होगा, जो व्हाइट का पैसा लगाया था वो थोड़ी आप असेट की वैल्यू में लोगे, वो नहीं लेना चाहिए ना। यहां पे समझना ऑल पीपल, मेरे को लास्ट सिर्फ 2 मिनट और अटेंशन चाहिए आपका, उसके बाद ये टॉपिक कंप्लीट, सीधे क्वेश्चन पे चलेंगे। तो देखिए पॉइंट नंबर बी क्या बोलता है, If any asset is acquired out of any income which was already assessed earlier under Income Tax Act, मतलब before Black Money Act आने से पहले ऑलरेडी इनकम पे इनकम टैक्स में टैक्स लग चुका था और BLACK MONEY ACT में लग चुका था, then such income shall be reduced, भी उतना इनकम आपको रिड्यूस करना है। अब आप बोलोगे, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, Hari acquired the share of foreign company for the 10 lakh, 10 lakh में शेयर खरीदा फॉरेन कंपनी का, he utilize 4 lakh white money and 6 lakh black money, मतलब 4 लाख उसने व्हाइट का पैसा लगाया है, 6 लाख ब्लैक का लगाया है। Now the value of such asset is 42 lakh. भाई नाउ उसकी वैल्यू कितनी है, 42 लाख। तो आपने व्हाइट का पैसा कितना लगाया था, 4 लाख लगाया था, 4 लाख लगाया था, तो 42 लाख में से आप 4 लाख है वो लेस कर दो, 4 लाख जितना व्हाइट का पैसा था वो लेस कर दो। आप बोलोगे सर गलत कर रहे हो, प्रपोर्शनेट आज की वैल्यू करनी चाहिए ना, क्योंकि एक बात बताओ, आपने टोटल 10 लाख लगाया था और 10 लाख की वैल्यू आज 42 लाख हुई है, तो व्हाइट के पैसे की भी तो वैल्यू बढ़ी, उसको, उसको आज की वैल्यू पे लेस करो ना सर। आंसर इज ऐसा नहीं है, लॉ मेकर्स क्या बोलते हैं कि Hari acquired the shares of foreign company 10 lakh में खरीदा था आपने, उसमें 4 लाख आपका व्हाइट का पैसा था, 6 लाख आपका ब्लैक का पैसा था। तो 4 लाख आपका व्हाइट का पैसा, 6 लाख आपका ब्लैक का पैसा, 4 लाख आपका व्हाइट का पैसा, 6 लाख आपका ब्लैक का पैसा। नाउ वैल्यू कितनी होगी? तो नाउ वैल्यू उसकी 42 है, तो उसमें से जितना व्हाइट का पैसा था वो लेस कर दो, तो आज उस शेयर की वैल्यू 38 लाख है वो लेनी है, 38 लाख है वो लेनी है। अब आप बोलोगे सर ये तो गलत है, प्रोपोर्शनेट करना चाहिए। आप बोलोगे लॉजिकली क्या होना चाहिए था कि एक बात बताओ भाई, 40-60 का रेशियो है तो 42 लाख में से व्हाइट का कितना 40% है ना, तो आपको 25 लाख 20,000 लेना चाहिए, यहां पे 25 लाख 20,000 लेना चाहिए, बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अगर कोई फॉरेन की असेट एक्वायर आपने की थी और उसमें कुछ पैसा व्हाइट का लगाया था, कुछ पैसा ब्लैक का लगाया था, तो व्हाइट का जितना पैसा है वो लेस कर दो आज की वैल्यू में से। लेकिन बेटा जो आप सोच रहे हो ना का प्रोपोर्शनेट करना चाहिए, वो करने को दिया है सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में। इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में, इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में आप प्रोपोर्शनेट कर सकते हो। कैसे? तो देखिए, in computation of point B in case of immovable property, सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में following amount shall be reduce. कौन सा? FMV of asset multiply by white money कितना लगाया था, divide by total cost of the asset. तो यहां पे इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में जो आप सोच रहे थे ना वैसा करने को मिलेगा। जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया, देखिए, a house property located in country outside India was acquired by Mister A and assessee in the previous year 12-13 में एक्वायर किया था 60 लाख में। Out of the investment 60 lakh, 35 lakh was assessed to tax in the total income for the previous year 12-13। मतलब उसमें से 35 लाख है वो आपका व्हाइट का पैसा था। And in earlier year such undisclosed asset comes to notice of AO in current year if the value of house property is 120 lakh. तो एक बात बताओ, आपकी टोटल वैल्यू है वो 120 है, आपकी कॉस्ट थी 60, 60 में से 35 लाख है वो आपका व्हाइट का था, तो 25 लाख ब्लैक का रहेगा, तो 25 लाख के प्रोपोर्शनेट आज की वैल्यू कितनी है वो आप वैल्यू में ले लो। तो आप क्या करोगे, 120 लाख आज की वैल्यू है डिवाइड बाय टोटल वैल्यू 60 का था, आपने व्हाइट वाला पैसा लेस करना है तो आप एक काम करो मल्टीप्लाई बाय 35 कर दो, तो प्रोपोर्शनेट जो भी आता है वो लेस कर दो। तो आप क्या करोगे, यहां पे 120 डिवाइड बाय 60 मल्टीप्लाई बाय 35, तो यह आ गया 70। तो 120 में से 70 लेस कर दो तो 50 आज की वैल्यू आ जाएगी, 50 पे टैक्स लगेगा। जो 50 है वो 50 पे आपका टैक्स है वो लगेगा करके, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि भाई एक बात बताओ, आज की वैल्यू 120 है, उसमें ब्लैक का पैसा कितना था, 25 था, डिवाइड बाय टोटल पैसा कितना था, 60 था, तो प्रोपोर्शनेट कितना आया 120 multi divide by 60 multiply by 25, तो आपका 50 आ जाएगा, तो 50 आपकी वैल्यू मानी जाएगी करके, ठीक है। The amount chargeable to tax shall be the X minus Y Z, where Z का मतलब आपका 50 आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब एक बात समझना, आप सीधे चलिए क्वेश्चंस पे, आपका कंपाइलर पे आ जाइए और कंपाइलर में ब्लैक मनी टॉपिक पे जितने भी क्वेश्चंस है उन क्वेश्चंस पे चलिए।
Question number 1, total question कितने दे रखे हैं आईसीएआई ने? टोटल 5 क्वेश्चन दे रखे हैं अपने मॉड्यूल में, पांचों पांच मैंने ले लिए करके, ठीक है। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर 1 पे। क्वेश्चन नंबर 1 पे आ जाइए। ऐश्वर्या, आपके सब डाउट क्लियर हो जाएंगे जैसे ही अपन ये क्वेश्चंस करेंगे। जिन जिन लोगों के डाउट्स हैं वो सब क्लियर हो जाएंगे जैसे ही अपन ये क्वेश्चन करेंगे। चलिए देखिए क्या दे रखा है। क्वेश्चन नंबर 1, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, लप्पू सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए क्या दे रखा है। रविंद्र एक बंदा है, इंडियन सिटीजन था, left India and settled in the UK on 10th April 2016। तो 10th अप्रैल 2016 से वो बंदा यूके में सेटल्ड हो गया। तो यूके में सेटल्ड हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि वो बंदा जो है वो अभी नॉन रेजिडेंट है। अभी इस साल में तो वो नॉन रेजिडेंट है क्योंकि वो यूके में सेटल्ड है। तो 2016-17 से वो नॉन रेजिडेंट है। He had never left India previously since April 2008. अप्रैल 2008 के बाद वो कहीं नहीं गया था। अप्रैल 2008 से वो इंडिया में ही था और वो अप्रैल 2016 तक था, मींस अप्रैल 2008 टू अप्रैल 2016 वो इंडिया में ही था। तो मतलब वो बंदा रेजिडेंट था इंडिया का। He acquired a property worth rupees 200 lakh in his name in the financial year 13-14. तो 13-14 में उसने प्रॉपर्टी खरीदी थी 200 लाख की उसके खुद के नाम पे। तो एक बात बताओ, in the previous year when he acquired the property in the Malaysia, that year he was a resident ना, उस ईयर में तो वो रेजिडेंट था क्योंकि वो इंडिया में ही था। वो इंडिया छोड़ के इस डेट को गया और 2008 से पहले कभी नहीं, ए, उससे पहले गया होगा और 8 के बाद तो नहीं गया। तो in the previous year 13-14 he was the resident ना। Assessing officer came to know this in the March 2024। इस साल एओ को पता चला कि ये भाई ने 13-14 में मलेशिया में एक प्रॉपर्टी खरीदी 200 लाख की करके, लेकिन वो आज वो बंदा इंडिया में रह नहीं रहा है, वो रह रहा है यूके में, ठीक है। Based on the investigation made by the ED in the some other person case, तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है वो किसी और केस में कुछ इंक्वायरी कर रहे थे, उसमें पता चला कि रविंद्र ने एक प्रॉपर्टी खरीदी थी कहां पे, और वो खरीदी थी मलेशिया में जब 13-14, जब उस ईयर में वो रेजिडेंट था। The assessing officer having record of some concrete evidence against the Ravindra, so issue a notice under section 10 of Black Money and Imposition Act 2015 in the current year. Ravindra's counsel contended that since Ravindra is not a resident in the financial year 23-24, a notice under section 10 could not be issued to him. Notice 10 उसको इशू करते हैं कि भाई जिस पे BLACK MONEY ACT लग रहा है और उसको बोला जाता है आपको इतना टैक्स भरना पड़ेगा, इतना पेनल्टी भरना पड़ेगा, उसका नोटिस जाता है 10 में। Is the issue of notice under section 10 of the Black Money Act is tenable in law? क्या जो ये इशू किया जा रहा है ये टेनेबल इन लॉ है? आंसर इज यस। क्योंकि मैंने क्या बोला, ये भैया एक्ट में आपको असेसी आप तब माने जाओगे, असेसी का मतलब आप रेजिडेंट या तो प्रीवियस ईयर में हो या फिर जिस ईयर में आपने असेट एक्वायर की थी उस ईयर में आप रेजिडेंट थे। तो आप एक बार आंसर को रीड कर लीजिए और अगर कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिए।
एक बार इसको रीड कर लीजिए और कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिए, रीड करिए सब। चलिए डन। तो कुल मिला के एक बात बताओ, लॉ क्या बोलता है, इसको लैंग्वेज को आपको याद रखना है, आपको इसमें यह ध्यान रखना है कि रेजिडेंट, इसमें लॉ में ये लिखा हुआ है रेजिडेंट, ऑर्डिनरी रेजिडेंट वगैरह कुछ नहीं दे रखा। असेसी का मतलब क्या है? Assessee defined in 2(2 of the Black Money Act include a person being resident within the meaning of section 6 of income tax in the previous year. या तो प्रीवियस ईयर में वो रेजिडेंट, यहां R and O R, R but N O R कुछ नहीं बोला, और being the non-resident or not ordinarily resident in the current year, but in the previous year, जिस ईयर में वो असेट एक्वायर की थी उस ईयर में वो रेजिडेंट था, या वो इनकम जिस ईयर की है उस ईयर में वो रेजिडेंट था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 2 पे आइए। ऐश्वर्या, जो लैंग्वेज मैंने बोली है उस पर ध्यान दो तो आपको समझ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोलता है देखिए, Harshit stay in India only 48 days during the previous year 23-24। इस साल में वो सिर्फ 48 डेज इंडिया में था, मतलब कुल मिला के वो नॉन रेजिडेंट है, ठीक है, इस साल में। He had acquired a house property in the located in country A in the September 2013 में खरीदा था 80 लाख में। तो 80 लाख में एक हाउस प्रॉपर्टी खरीदा था इन द कंट्री ए करके। Out of the investment of 80 lakh, 55 lakh was assessed to tax in his total income in the previous year 13-14 and 12-13 when he was a resident in India. The remaining income was not been assessed to tax in any year. मतलब उसमें से व्हाइट का पैसा जो था, एक बात बताओ, उसने 80 लाख डाला था, 80 लाख में से 55 लाख है वो व्हाइट का पैसा था। The asset comes to the notice of the AO in the current year and the like आज की वैल्यू उसकी 120 लाख है। What is the value of undisclosed asset, house property located in country A in hands of Mr. Harshit for the purpose of Black Money Act and, uh, In which year it would be came, uh, same, uh, is to going to be chargeable to tax. So guys यहां पे टैक्स लगेगा, वो जिस ईयर में नोटिस में आया उस ईयर में लगेगा। और उसमें व्हाइट देखो हाउस प्रॉपर्टी है तो हाउस प्रॉपर्टी में वो प्रोपोर्शनेट का बेनिफिट आपको मिलेगा। तो हाउस प्रॉपर्टी में क्या करेंगे, आज की वैल्यू कितनी है 120 है, उसमें से आपने टोटल 80 में एक्वायर किया था, उसमें BLACK MONEY कितना है, तो मैं बोलूं BLACK MONEY 25 है, तो BLACK MONEY 25 है, इसका मतलब 120 मल्टीप्लाई बाय 25 डिवाइड बाय 80, तो इट्स कम्स टू द 37.5। तो 37.5 है, वो 37.5 आपका BLACK MONEY का असेट के हिसाब से अनडिस्क्लोज असेट की वैल्यू मानी जाएगी और इस पे जिस ईयर में नोटिस में आया उस प्रीवियस ईयर में इस पे टैक्स लग जाएगा। दर्शन शाह नींद में है क्या? कुछ चीजें बाकी है तो बाकी रहने देना। ये दर्शन शाह नींद में रहता है, पता है बच्चा ये, या फिर ये फिर मोबाइल पे टाइम पास करता है और फिर एकदम आ जाता है ये। चलिए इसको एक बार रीड करिए। चलो रीड कर लिया आपने, क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर रीड कर लिया आपने, बोलो डन। हो गया तो बोलो डन। डन, अरे हो जाता है तो बोलो डन। चलो क्वेश्चन नंबर 3 पे आइए। हो जाता है तो आपको डन बोलने का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आइए और देखिए क्वेश्चन नंबर 3 क्या बोलता है। Question number 3, an apartment located in country X was bought in 1988 for the 10 lakh. मतलब 10 लाख में एक अपार्टमेंट खरीदा था कंट्री एक्स में। It was sold in the year 2003 for the 30 lakh, मतलब 30 लाख में आपने बेच दिया अपार्टमेंट। मतलब 10 लाख में खरीदा था एक अपार्टमेंट, आपने 30 लाख में बेचा। लेकिन this amount is deposited in the bank account in the country X. Country X के बैंक अकाउंट में इसको इंक्लूड किया है, मतलब बैंक अकाउंट में डाल दिया। तो मैं बताऊं, अगर बैंक अकाउंट में डाल देते हैं, अगर वही पैसा जो पुरानी असेट बेची है उसको बैंक अकाउंट में डाला तो बैंक अकाउंट में उसको कंसिडर करेंगे, और जब बैंक अकाउंट में कंसिडर करेंगे तो मैं बोलूं यहां 10 लाख और 30 लाख विच एवर इज हायर, तो 30 लाख वैल्यू आती है, इस प्रॉपर्टी को अपन कंसिडरेशन में नहीं लेंगे। उसके बाद क्या हुआ, In the year 2004 another apartment was purchase for 45 lakh. एक नया घर खरीदा 45 लाख में। The investment in the new apartment was made through the withdrawal from the bank account. अब एक बात बताओ, तो बैंक अकाउंट की वैल्यू में से अपन लेस करेंगे 45 लाख, क्योंकि अभी जो नया अपार्टमेंट आपने 45 लाख में खरीदा है ये बैंक अकाउंट से ही विड्रॉ करके खरीदा है, तो बैंक अकाउंट के डिपॉजिट में से ही तो आपने लिया होगा। तो यहाँ पे भैया 45 लाख बैंक अकाउंट की वैल्यू निकालते टाइम अपन लेस कर देंगे। आगे क्या दे रखा है? The new apartment has not been transferred before the valuation date and its value as on valuation date is 55 lakh. New apartment अभी भी है आपके पास जिसकी वैल्यू 55 लाख है। Assuming that the value of foreign bank account in the country X is computed under rule number, uh, like 3(1)E is a 70 lakh. Means bank account की वैल्यू 70 लाख है। What would be the fair market value of new apartment as per the rule? तो देखो न्यू अपार्टमेंट की वैल्यू आप कितना लोगे, 45 लाख जितने में खरीदा था, और भैया वैल्यूएशन डेट की FMV whichever is higher 55 lakh है, तो आप 55 लाख लेंगे। बैंक अकाउंट की वैल्यू कितनी आएगी, तो बैंक अकाउंट की वैल्यू लेते टाइम आप भैया बैंक अकाउंट है वो 70 लाख का है तो उसमें से ये 45 लाख लेस कर देंगे। बैंक अकाउंट में से आपका 70 लाख का है तो 45 लाख लेस कर देंगे। बट यहां तो न्यू अपार्टमेंट की वैल्यू पूछा था, तो न्यू अपार्टमेंट की वैल्यू ऑब्वियसली आपका जो वैल्यूएशन डेट को 55 लाख उसकी वैल्यू है और कॉस्ट है वो 45 लाख थी, whichever is higher comes to 55 lakh, तो 55 लाख आ जाएगी। सिमिलर एग्जांपल मैंने कराया था आपको, सिमिलर एग्जांपल मैंने कॉम्पैक्ट में दे रखा है, सिमिलर एग्जांपल आ जाएगा। तो देखिए FMV of the new apartment, higher of the cost of acquisition as or the price at which the property can be sold in the open market, that is 55 lakh, तो 55 lakh आएगी। क्वेश्चन नंबर 4 पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर 4 बोलता है मिस्टर पिल्लो, पिल्लू या पिल्लो जो भी आपको बोलना है, एज 72 इयर्स की है, लड़का है, पिल्लो मतलब लड़का क्या अंकल होंगे अब तो, अंकल क्या दादाजी के समान है। Mister Pillo was the managing director of the Ashok Private Limited Surat, Surat के मैनेजिंग डायरेक्टर थे। He retired in June 2009, जून 2009 में बंदे ने रिटायरमेंट ले लिया and left permanently in January 2012। India को छोड़ दिया, सोचा अब इंडिया छोड़ देते, 72 एज है, और जनवरी 2012 में इंडिया को छोड़ दिया। It came to the notice of the Joint Director of Income Tax investigation in the June 2023. इस साल पता चलता है कि Mister Pillow has acquired asset during the previous year 8-9 exceeding 500 lakhs outside India, consisting of the residential apartment and deposit in the bank, which were not disclosed for income tax purpose up to the assessment year 12-13, for which the return of income was filed in India. तो पता चलता है एओ को कि इन्होंने क्या किया है कि प्रीवियस ईयर 8-9 में इंडिया के बाहर कोई 500 लाख के ऊपर की असेट खरीदी है, मींस 5 करोड़ से ऊपर की असेट खरीदी है, जिसमें रेसिडेंशियल अपार्टमेंट है, डिपॉजिट इन द बैंक है, और उसके बाद बंदा जो है वो शिफ्ट हो गया बाहर। बाहर कब चला गया? जनवरी 2012 में, लेकिन पहले इंडिया में ही था, सूरत में था।
Mister Pillow was serve a notice under the black money act and, uh, like अगस्त 2023 में उसको नोटिस भेजा, और नोटिस भेजा तो Pillow is a opinion that कि since 10 year have elapsed from the lapsed from the last assessment year in which it was assessed in India, no proceeding could be initiated against him under Income Tax Act 1961 as well as Black Money Act. Pillow is a non-resident for the assessment year 24-25. इस साल वो नॉन रेजिडेंट है। वो बोलता है कि भाई 10 साल हो गए हैं, तुम 10 साल के बाद कुछ भी क्या कर रहे हो करके, ठीक है। क्वेश्चन ये आता है, discuss the liability of Pillow under black money law, state the procedure and the methodology for determining the value of undisclosed asset outside after evaluating the validity of contention issued by him. पहली चीज तो जो पिलो 10 साल की बात कर रहा है वो इनकम टैक्स में होता है, यहाँ, यहाँ BLACK MONEY ACT में ऐसा कुछ नहीं है। BLACK MONEY ACT में भैया पता चल गया कि आप रेजिडेंट थे जिस ईयर में असेट खरीदी थी करके, ठीक है, तो भैया इसमें आप पकड़े जाओगे, धरे जाओगे और यहाँ पे टैक्स लगेगा। तो जो इसका आंसर दे रखा है बड़ा एलेबरेट करके इंस्टीट्यूट ने दे रखा है, आप इसको एज इट इज रीड कर लीजिए, एज इट इज रीड कर लीजिए आप इसको, एज इट इज आप रीड कर लीजिए क्वेश्चन नंबर 4 के आंसर को।
Done people, say done, say done. चलिए अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे, और question number 5 and last question from the ICAI। Question number 5 क्या बोलता है देखिए, दीपक एज 45 इयर्स का है, सिटीजन है Indian, settled in the California since 2015। तो 2015 से तो बंदा जो है वो कैलिफोर्निया में है। Prior to that he has always been in India, उससे पहले वो हमेशा इंडिया में था। He had acquired a residential property in the California in 2009. 2009 में उसने कैलिफोर्निया में रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी एक्वायर की थी जब वो रेसिडेंट था, और वो कितने में खरीदी थी? यूएसडी $20,000 में। He kept bank deposit in the USD 10,000 in the bank account in the New York since 2010. तो 2010 में उसने यूएसडी 10,000 न्यूयॉर्क की एक बैंक में जमा कराया था। तो उसके पास दो असेट हो गई, एक तो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी कैलिफोर्निया में और दूसरा न्यूयॉर्क में उसने क्या किया था, एक बैंक अकाउंट खोला था, ठीक है, जिसमें दस दस हजार यूएसडी डाला था, उसने डिपॉजिट किया था। Notice under black money, undisclosed foreign income and asset and imposition of tax act 2015 was issued in the current year. Current year में उसको नोटिस भेजा। The fair market value of residential property as on 1/4/2023 है, वो मान लो यहां पच्चीस हजार डॉलर है, 1/4/2024 अगले साल की थर्टी टू थाउजेंड डॉलर है, और जिस दिन उसको नोटिस भेजा उस दिन की प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो तीस हजार डॉलर है।
बैंक डिपॉजिट जो है उस पर अक्रूड इंटरेस्ट वगैरह जो है वो 12,500 है 1/4/2023 को, यूएसडी 12,800 है 1/4/2024 को और यूएसडी 12,700 है 20 अक्टूबर 2023 को। यूएस डॉलर की आपको रेट दे रखी है, आपको यूएस डॉलर की रेट दे रखी है फर्स्ट अप्रैल 2023 की, लास्ट ईयर की, सॉरी अगले साल की, और जिस दिन नोटिस भेजा उस दिन की। Compute the value of undisclosed foreign asset chargeable to tax in hands of Deepak as per the black money undisclosed and imposition of the tax act 2015। तो देखो पहली चीज तो मैं बताऊं आपको वैल्यू कौन सी डेट की लेनी है, वैल्यूएशन डेट की। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले दो असेट है, एक तो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है, तो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी के केस में जो आपकी कॉस्ट थी और दूसरा आपकी एनआरवी ले लो वैल्यूएशन डेट की, कॉस्ट और NRV as on valuation date. Valuation date मतलब फर्स्ट अप्रैल ऑफ प्रीवियस ईयर, तो first April of previous year that is 2023 आएगा, विच एवर इज हायर। अब एक बात बताओ, रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी आपने कितने में खरीदा था? तो इन्होंने दे रखा है कैलिफोर्निया में आपने जो खरीदा था वो दस हजार डॉलर, बीस हजार डॉलर में खरीदा था, तो कॉस्ट थी आपकी बीस हजार डॉलर। अब वैल्यूएशन डेट को उसकी वैल्यू कितनी है, वैल्यूएशन डेट आप लोगे first April of the previous year, तो first April of the previous year को इसकी जो वैल्यू है that is fair market value as on first April 2023 वो पच्चीस हजार डॉलर है, तो आप यहां पे ले लोगे पच्चीस हजार डॉलर, तो हायर कितना आ जाएगा पच्चीस हजार डॉलर, तो पच्चीस हजार डॉलर है, ये तो प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी। लेकिन एक बात समझता, बैंक अकाउंट में अपन लेते हैं सिर्फ डिपॉजिट वाला अमाउंट कि कितना डिपॉजिट हुआ, तो बैंक अकाउंट में एक बात बताओ, अभी की वैल्यू नहीं लेने का, आपको डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल करने का, आपको डिपॉजिट डिपॉजिट की टोटल करने का, तो डिपॉजिट तो आपने सिर्फ टेन थाउजेंड डॉलर ही तो किया था, डिपॉजिट जो है वो तो आपने टेन थाउजेंड डॉलर ही तो किया था, और कहां डिपॉजिट किया था, डिपॉजिट तो कुछ किया ही नहीं, डिपॉजिट तो आपने टेन थाउजेंड डॉलर ही किया था, तो जो डिपॉजिट वाला वैल्यू है वो टेन थाउजेंड डॉलर है, तो बैंक अकाउंट की वैल्यू टेन थाउजेंड डॉलर आएगी। मल्टीप्लाई, आप करेंसी की रेट कौन सी डेट की लोगे, तो करेंसी की रेट आप जो लेंगे वो लेंगे आप वैल्यूएशन डेट की, और वैल्यूएशन डेट को करेंसी मतलब वैल्यूएशन डेट मतलब first April of the previous year, तो प्रीवियस ईयर को कन्वर्जन रेट है वो 71 है, तो 71 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक तो 25 लाख रुपया जो है उसको 71 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दस हजार डॉलर को 71 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो जो पच्चीस हजार डॉलर है उसको 71 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दस हजार डॉलर को 71 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका ये आएगा। अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर एक बात बताओ, आज जो बैंक की वैल्यू आ रही है that is due to the accrued interest, तो इंटरेस्ट भी तो डिपॉजिट में आना चाहिए। देखो इंटरेस्ट डिपॉजिट में आना चाहिए, ऐसी कोई जरूरी मतलब आना चाहिए, बट हो सकता है ना वो इनकम में ऑलरेडी टैक्स लग चुका हो, बिकॉज इंटरेस्ट है वो इनकम में आ गया हो और वो इनकम पे टैक्स लग गया हो और उस पर असेट में ना लिया हो, इनकम पे ऑलरेडी टैक्स लग गया हो, for an example last year उसमें इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ तो इंटरेस्ट पे ऑलरेडी टैक्स लग चुका हो, तो इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे ये माना है कि भैया बैंक अकाउंट में हम क्या करेंगे, जितना डिपॉजिट डिपॉजिट वाला वैल्यू है वो अपन ले लेंगे। और डिपॉजिट कुछ नहीं हुआ, इन्होंने बोला कि bank deposit with the accrued interest there on, ये जो है वो वैल्यू दे रखी है, बट अपने को तो डिपॉजिट डिपॉजिट वाला लेना है। डिपॉजिट आपने सिर्फ टेन थाउजेंड यूएसडी कराया था तो वो आपने लिया है। आप एक काम करिए, इसका सॉल्यूशन एक बार आप रीड कर लीजिए। This five question are given by the ICAI, और इस पांच में से हो सकता है एक एग्जाम में क्वेश्चन आपके बैठ जाए। चार मार्क का क्वेश्चन आएगा, पहली बार आप ही का एग्जाम है जिसमें BLACK MONEY आ रहा है करके, ठीक है, तो चार मार्क का क्वेश्चन आपको मिलेगा। चलिए देखिए, एक काम करिए, इसको रीड करिए सॉल्यूशन को। एक्सचेंज रेट आपको वैल्यूएशन डेट का लेना है और valuation date first April of the previous year रहता है। यहां देखो दे रखा है ये चीज, यहां देखो, यहां यहां दे रखा था RBI reference rate on the valuation date. Valuation date होता है first April of previous year. Ishita, thirty percent tax आता है, उसमें surcharge, health and education cess add नहीं करना है। Yes Navneet, possible. Yes Navneet, possible, because जो इंटरेस्ट अक्रू हुआ होगा उस ईयर में तो वो नॉन रेजिडेंट था ना, तो वो ऐसे भी इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगा। तो डिपॉजिट डिपॉजिट लेना है, तो डिपॉजिट के बारे में तो और कोई डिटेल दिया नहीं रखा है। चलो डन, बोलो डन, बोलो डन। नहीं देवांशी, जितना डिपॉजिट है वही आएगा, और बैंक अकाउंट में डिपॉजिट सिर्फ टेन थाउजेंड डॉलर है बस, और कोई डिपॉजिट नहीं है। रीड करो, दे रखा है आपको।
नहीं, कुछ सरचार्ज वगैरह नहीं, सीधा थर्टी परसेंट टैक्स, कितना भी हो थर्टी परसेंट टैक्स। अरे दर्शन, वो कंसिडर नहीं किया तो भी आपको डिपॉजिट पे ध्यान देना है। डिपॉजिट के में क्या है, सिर्फ डिपॉजिट में जो है वो डिपॉजिट में सिर्फ, क्योंकि लॉ बोलता है जो डिपॉजिट वैल्यू है वो लेना है, तो टेन थाउजेंड डॉलर लेना, आप इंटरेस्ट को छोड़ दो, डिपॉजिट। चलो अब आ जाओ, आपकी बुक में पेज नंबर वन वन थ्री होगा शायद, last page of the black money act का। लास्ट पेज पे दे रखा है पेनल प्रोविजन, कि पेनल्टी कितना लगेगा। तो पेनल्टी कितना लगेगा, तो सबसे पहले सेक्शन 41 है। 41 क्या बोलती है कि where tax has been computed in relation to the undisclosed foreign income या असेट, इस पे जो टैक्स आपने कंप्यूट किया था, where tax has been computed in relation to the undisclosed foreign income या असेट, जो टैक्स आता है पेनल्टी कितना लगेगा? In addition to the tax a sum equal to the three times of the tax so computed. Means भैया आपको टैक्स तो भरना ही है, टैक्स पे आपको थ्री टाइम्स पेनल्टी भरनी है, थ्री टाइम्स पेनल्टी लगेगी सेक्शन 41 में। तो इसका मतलब इन सिंपल वर्ड बेटा आपको 120 टका भरना पड़ेगा, जो वैल्यू आएगी उसका 120 टका है वो गवर्नमेंट को भरना पड़ेगा, क्योंकि 30% तो टैक्स और 30% का three times comes to the 90% करके, ठीक है, उतना आपको क्या भरना पड़ेगा, पेनल्टी। सेक्शन 42 क्या बोलती है, failure to furnish return in relation to the foreign income और असेट, ये पेनल्टी और लगेगी। ये पेनल्टी बोलती है कि आपने मान लो failure to furnish return in relation to the foreign income और असेट, फॉरेन इनकम या असेट को आपने डिक्लेयर नहीं किया था रिटर्न में, मतलब आपने रिटर्न ही फाइल नहीं किया, रिटर्न आपको फाइल करना था और आपने रिटर्न फाइल नहीं किया, क्योंकि आप एक बात बताओ, अपने इनकम टैक्स में क्या लिखा हुआ है कि अगर if you are a beneficial owner of any asset located outside India including financial interest in any entity, India के बाहर किसी अकाउंट का साइनिंग अथॉरिटी, आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। आपने रिटर्न फाइल नहीं किया था, आपने रिटर्न फाइल नहीं किया था तो 10 लाख रुपए का पेनल्टी ये और लगेगा करके, ठीक है। उसके बाद failure to furnish information in return of income और furnishing the inaccurate particulars about the asset located outside India, आपने रिटर्न फाइल किया था बट रिटर्न में आपको फॉरेन में असेट का डिटेल देना पड़ता है, आजकल आईटीआर फॉर्म में होता है, फॉरेन की असेट का डिटेल देना पड़ता है, आपने नहीं दिया या फिर आपने गलत दिया तो उसमें आपको 10 लाख रुपए का पेनल्टी लगेगा करके, ठीक है। उसके बाद default in payment of the tax arrear, जितना आपका टैक्स का डिमांड नोटिस आया होगा वो टैक्स भरना पड़ेगा आपको, आपने नहीं भरा तो जो टैक्स आएगा उसका 100% तक पेनल्टी और लगेगा अगर आपने टैक्स नहीं भरा तो। और लास्ट वाला, Failure without reasonable cause to the answer any question puts to him by the tax authority or to sign any statement made by him in the course of any proceeding under the act to attend or produce books of accounts or document at a place or time in response to summon issued under section 8। भैया आपने अगर मान लो आपसे कोई क्वेश्चन पूछा था, उसका रीजनेबल आपने आंसर नहीं किया, या फिर आपको समन भेजा उसका आपने रिप्लाई नहीं किया, आपको बुक्स वगैरह मंगाया था आपने वो नहीं दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में पचास हजार से लेकर दो लाख रुपए तक पेनल्टी लगेगी। तो ये चार पेनल्टी है, चार पांच पेनल्टी है जो आपको याद रखनी पड़ेगी, क्योंकि हो सकता है एमसीक्यू में कहीं आ जाए। आपसे पूछा जा सकता है कि in addition to the undisclosed foreign income और असेट पे जो टैक्स आएगा उसके अलावा पेनल्टी कितनी रहेगी। तो सेक्शन 41 ये बोलती है कि भैया three times of the tax है वो पेनल्टी लगेगा। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया था फॉरेन इनकम या असेट से रिलेटेड जो करना चाहिए था, दस लाख का पेनल्टी लगेगा। अगर आपने कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो है वो इंफॉर्मेशन आपने failure to furnish information in the return of income for furnishing inaccurate particular about the asset located outside India, मतलब इंडिया के बाहर जो असेट्स है उससे रिलेटेड आपने इनएक्यूरेट इंफॉर्मेशन दी थी या इंफॉर्मेशन दी ही नहीं थी, तो दस लाख का पेनल्टी लगेगा। और अगर आपने टैक्स जो अरियर है वो आपने पे नहीं किया तो hundred percent of tax arrear का पेनल्टी लगेगा। और बेटा अगर आपको रीजनेबल कॉज नहीं है और आपने किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया या कोई स्टेटमेंट आपने नहीं दिया या आपसे बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह मंगाई वो आपने नहीं दी, तो उसमें आपको पचास हजार से लेके और दो लाख तक का आपको पेनल्टी है वो पेनल्टी लग जाएगा। अब एक बात समझना, इसके अलावा इसकी सेक्शन सिक्स से लेके एटी एट तक की सेक्शन है वो भी BLACK MONEY ACT में है, but procedural part in the Black Money Act is a similar to the DT part. ICAI ने थोड़ा बहुत दिया है बट आईसीएआई ने भी नहीं दी। ये जितनी भी सेक्शन है सिक्स से लेके एटी एट तक की, ये आईसीएआई ने भी पूरी नहीं दी है, इसमें कुछ पार्ट उन्होंने दिया था पेनल्टी वाला जो मैंने आपको बता दिया, बाकी सब है वो डीटी पार्ट जैसे ये, जैसे अपील करना, जैसे सीआईटी अपील, फिर आईटैट अपील, फिर हाई कोर्ट अपील, फिर सुप्रीम कोर्ट अपील, उसका रिवीजन करना, रेक्टिफिकेशन करना, वो सब पार्ट वैसा ही है जैसा डीटी वाला है। आपको एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव जो पूछा जाएगा जो मैंने आपको बता दिया। यहां पे है ना कुछ मीनिंग दे रखा है सर्टेन टर्म्स का, अगर आपको पढ़ना है तो इसको आप पढ़ लेना एक बार, मीनिंग क्या दे रखा है सर्टेन टर्म्स का। जैसे यहां पे दे रखा है कि एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट किसको बोलते हैं। एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट, क्योंकि यहां पे बोला था कि लिस्टेड शेयर्स के केस में अपने को क्या करना पड़ेगा कि एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट है उसका लोएस्ट एंड हाईएस्ट का एवरेज लेना पड़ेगा, average of the lowest and highest price आपको लेना पड़ेगा। तो यहां पे एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट का लेना है, तो एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट किसको बोलेंगे, तो यहां डिफाइन कर रखा है establish security market means an stock exchange that is officially recognized and supervised by a government entity in which the market is located and that is meaningful annual value of the shares are traded on the exchange.
मतलब ऐसा कोई भी market exchange that is officially recognized and supervised by government entity in which the market is located and that has meaningful annual value of the share traded in the exchange. Means ऐसा exchange जो गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज है, सुपरवाइज्ड है, एंड गाइस उसका एनुअल टर्नओवर है वो meaningful annual value of the shares उसमें ट्रेड होते हैं। Meaningful annual value of the shares है वो उसमें ट्रेड होते हैं। लेकिन आप बोलोगे meaningful annual value of the shares traded on the exchange का मतलब क्या? जैसे मान लो मैं एग्जांपल लेता हूं नेस्डेक। नेस्डेक जो है वो यूएस गवर्नमेंट है, वो रिकॉग्नाइज है, उससे सुपरवाइज्ड होता है गवर्नमेंट से। तो उस पर्टिकुलर केस में जो नेस्डेक है वो लेंगे, वो आपका एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट आया और वहां पे meaningful annual value of the shares traded on the exchange होना चाहिए। अब आप बोलोगे ये meaningful annual value of the shares traded on the exchange क्या है? तो देखिए, with respect to the exchange, it means it has an annual value of shares traded on the exchange or a predecessor exchange exceeding 1 billion US dollar during each of the three calendar year immediately preceding the calendar year in which the determination is being made. मतलब भैया जिस ईयर में ये डिटर्मिनेशन हो रहा है उस कैलेंडर ईयर को छोड़ दो, पिछले तीन कैलेंडर ईयर में उसमें जो आपका ट्रेड हुआ है वो ट्रेड आपका 1 बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा हुआ है, 1 बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा हुआ है पिछले तीन सालों में ट्रेड, तो उसको अपन बोलेंगे that is the meaningful annual value of shares traded on the exchange. उसके बाद में meaningful value of trading on ongoing basis होना चाहिए। उसका मतलब with respect to each class of the shares, जो भी क्लास ऑफ द शेयर्स है जैसे इक्विटी शेयर्स वगैरह, trades in each such class are affected other than the de minimis quantities. De minimis quantity मतलब जो छोटा मोटा होता है उसको छोड़ के, on one or more established security market on at least 60 days during the prior calendar year. Means भैया उस शेयर में जो ट्रेड हुआ है वो at least 60 days prior to the like, uh, पिछले कैलेंडर ईयर में एटलीस्ट 60 डेज उसमें ट्रेडिंग हुई है। Aggregate number of share in each such class that are traded on such market or market during the prior year at least 10% of average number of share outstanding in that class during the prior calendar year. मतलब जो टोटल शेयर है उसमें से एटलीस्ट 10% शेयर की ट्रेडिंग हुई है। अब ये मैं बताऊं आपको याद रखने की जरूरत नहीं है डेफिनेशन करके, ठीक है। कोटेड शेयर और सिक्योरिटी किसको बोलेंगे? तो ऐसे शेयर और security which has the meaningful value of trading on an ongoing basis on the established security market and regularly quoted by the dealer where they actively do offer to or in fact do purchase and shares form from and sell the shares to customer who are not related to the dealer in the ordinary course of the business. उसको बोलेंगे quoted share and security. Quoted share and security मतलब भैया जिसका meaningful volume of the trading on the ongoing basis हुआ है। इसका मतलब क्या होता है मीनिंगफुल वाला, ये यहाँ डिफाइन कर रखा है, और वो कहाँ पे हुआ है, एस्टेब्लिश सिक्योरिटी मार्केट में हुआ है, तो उस पर्टिकुलर में उस शेयर को बोलेंगे quoted share and security. Unquoted share and security किसको बोलेंगे? ऐसे शेयर जो तुम्हारे कोटेड नहीं है वो तुम्हारे अनकोटेड शेयर एंड सिक्योरिटी माने जाएंगे करके, ठीक है। चलिए This topic covered under international taxation? No, this is covered in the normal DT वाले पार्ट में ही कवर किया इन्होंने। एज वेल एज इन्होंने तो इक्वलाइजेशन लेवी भी डीटी में कवर किया। इक्वलाइजेशन लेवी जो अपन इंटरनेशनल टैक्सेशन वाले पार्ट में पढ़ा था उसको भी उन्होंने डिजिटल ट्रांजैक्शन करके और डीटी वाले पार्ट में कवर किया है, ठीक है। So this is the completion of your black money act वाला टॉपिक, ठीक है। चलिए, तो जो आईसीआई ने दे रखा था मैंने बहुत ही इसको अच्छे से आपको समझाया है, और इतना आप करके जाओगे चार पांच मार्क एग्जाम में इजीली आपको स्कोर कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है।